हेलो बच्चों, आज सेकंड लेक्चर लेके हम लोग आए हैं systematics of living organism. Before that आप सब लोग अच्छे होंगे, मैं आपका स्वागत करता हूं इस अमेजिंग प्लेटफॉर्म PW पे। मैं आपका बॉटनी टीचर अस्थाना सर। आज का जो टॉपिक होने वाला है बेटा, हम दो चीज़ों पे फोकस करेंगे ज़्यादा। पहला five kingdom classification, वो कैसे आया। दूसरा हम बात करेंगे kingdom monera की, जो हम बहुत डिटेल में बात करेंगे, ठीक है। तो पहले ये समझ लेते कि हम लोगों ने लास्ट लेक्चर में क्या किया। तो लास्ट लेक्चर में हमने तीन कैटेगरी मैंने तुमको बताई। एक था स्टार्टिंग जो था लीनियस का आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन, जहां पे मॉर्फोलॉजिकल और सेक्सुअल कैरेक्टर के बेसिस पे क्लासिफिकेशन किया गया। देन नेचुरल क्लासिफिकेशन जो बेंथम एंड हुकर का था, वहां पे प्लांट को ऑब्जेक्टिवली उनके हैबिटेट में स्टडी किया गया। That was a meticulous attempt to classify the plants. लेकिन उसमें प्रॉब्लम क्या थी कि उसमें फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप की बात नहीं की गई थी, इसलिए वो भी रिजेक्ट हुआ। साथ में उन्होंने बहुत सारे अच्छे अटेम्प्ट किए थे, उन्होंने फिजियोलॉजी की थोड़ी स्टडी की थी, बायोकेमिस्ट्री की, साइटोलॉजी की, लेकिन फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप की बात नहीं की थी। फिर तीसरा सिस्टम आया जो सबसे एडवांस माना जाता है, फाइलोजेनेटिक क्लासिफिकेशन। आज के सिस्टम में कोई भी ऐसा क्लासिफिकेशन एक्सेप्ट नहीं होगा जिसमें फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप ना हो, ठीक है। और ये फाइव किंगडम सिस्टम जो था ना बेटा, ये सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म को एक प्लेटफॉर्म पे क्लासिफाई करने का बहुत अच्छा तरीका था, ठीक है। और ये कुछ कैरेक्टर पे बेस्ड था, इसमें फाइलोजेनी भी थी, उसके बारे में हम बात करते हैं। और दूसरा हम मोनेरा के बारे में भी बात करेंगे, लेकिन उसके पहले कुछ बेसिक्स जिसको आपको जानना पड़ेगा। पहली चीज ये कि five kingdom classification था वो डायरेक्टली नहीं आया। सो बेसिस क्या था? पहले टू किंगडम सिस्टम जो लीनियस ने दिया था, उसमें दो ग्रुप थे, प्लांटी और एनिमलिया। और इसका बेसिस था, इसमें सेल वॉल है, इसमें सेल वॉल नहीं थी। तो ये बहुत ही ब्रॉड ग्रुप था, है ना बेटा। ब्रॉड ग्रुप इसलिए था कि सेल वॉल कंटेनिंग बहुत सारे ऑर्गेनिज्म है, प्लांट ही नहीं है, उसमें फंजाई भी आता है, उसमें बैक्टीरिया भी आता है, ठीक है। और ये प्लांट, ये तीनों को भी उसमें रखा गया। सो बहुत सारा डिसिमिलर ग्रुप बन गया था ये। तो उसके बाद आया three kingdom system to accommodate other organism. तो उन्होंने तीसरा किंगडम जो इंट्रोड्यूस किया उसका नाम था प्रोटिस्टा।
प्रोटिस्टा में उन्होंने क्या किया कि अगर तुम थ्री किंगडम सिस्टम की बात करोगे तो प्रोटिस्टा, देन प्लांटी, देन एनिमलिया। तो एग्जैक्टली उन्होंने किया क्या था इसमें, उन्होंने जो डिसिमिलर ग्रुप्स थे उसको उठा के प्लांट से निकाल के प्रोटिस्टा में डाल दिया। जैसे फंजाई, बैक्टीरिया, इनको उन्होंने प्रोटिस्टा में डाल दिया। और बहुत सारे दूसरे ऑर्गेनिज्म थे जो एनिमल से या प्लांट से मैच नहीं हो रहे थे तो उनको इसमें डाल दिया। और ये लाने का जो श्रेय था it was given to the Ernst Haeckel. इन्होंने थ्री किंगडम इंट्रोड्यूस किया था। टू किंगडम वाले लीनियस थे, लेकिन अभी भी बात बनी नहीं, क्योंकि बहुत सारे जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म थे जिनको पहले प्लांटी में रखा गया फिर प्रोटिस्टा में रखा गया, लेकिन वो बहुत सारे उनके जो कैरेक्टर्स थे, स्पेशली जो प्रोकैरियोटिक वो थे, उनके पास सेल वॉल तो था लेकिन बहुत सारे कैरेक्टर मैच नहीं हो रहे थे। तो फोर किंगडम सिस्टम पिक्चर में आया और इसको लाने का जो श्रेय था बेटा वो था, और ये सारे सिस्टम है, ये ध्यान रखना, two kingdom system, three kingdom system और फोर किंगडम सिस्टम। ये कोपलैंड इटॉल उनके जो और साइंटिस्ट फ्रेंड्स थे उन लोगों ने डाला। तो उन्होंने इंट्रोड्यूस क्या किया बेटा, मोनेरा। मोनेरा स्पेसिफिकली उन्होंने माइक्रो ऑर्गेनिज्म या प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म के लिए उन्होंने उसको चूज किया। तो एक सिस्टम और बन गया इसमें मोनेरा, और मैंने बोला ये फाइलोजेनेटिक क्लासिफिकेशन था प्रोटिस्टा, उसके बाद आया आपका एनिमलिया, सॉरी प्लांटी, और लास्ट में एनिमलिया। और यहां से जो क्लासिफिकेशन आगे बढ़ा बेटा तो वो किसकी तरफ गया, यहां से फाइव किंगडम सिस्टम आया, ठीक। और फाइव किंगडम सिस्टम ने बहुत सारे करेक्टर्स ध्यान में रखे, टोटल पांच करेक्टर, नंबर भी है तुम्हें याद रहना चाहिए। वहां से फाइव किंगडम सिस्टम की शुरुआत हुई आर एच विटेकर ने इन द ईयर 1969, ये आपको याद रखना है। तो इट वाज 1969 जब आर एच विटेकर ने इंट्रोड्यूस किया फाइव किंगडम सिस्टम। तो उन्होंने एक और किंगडम इंट्रोड्यूस किया, उसका नाम था फंजाई।
अब फंजाई की प्रॉब्लम क्या थी? फंजाई देवर हेट्रोट्रॉप्स, मतलब ये they can not make their own food, autotroph नहीं थे। ऑटोट्रॉप का मतलब होता है one which can make its own food, ठीक है, जो फोटोसिंथेसिस कर सकता हो या फिर कीमोसिंथेसिस कर सकता है, उसके बारे में थोड़ी देर में बात करें, ठीक है। तो अपना फूड जो बना सकता है ना बेटा, वो ऑटोट्रॉप होते हैं। लेकिन फंजाई के क्या थे? हेट्रोट्रॉप्स थे, ठीक। और क्या थे, इनके पास सेल वॉल थी, जिसकी वजह से उनको पहले प्लांटी में रखा गया, प्रोटिस्टा में गए, फिर वापस अलग किंगडम बनाया गया। और ये सेल वॉल किसी से मैच नहीं होती है, वो एक पॉलीसैकेराइड है काइटिन, जो बनी होती है एन एसिटिल ग्लूकोसामाइन नैग, इसके पॉलीमराइजेशन से बनती है। इसका मोनोमर है N acetyl glucosamine, nitrogen containing sugar है, इसके बारे में बात होगी कभी, है ना। और ये काइटिन एक जगह और मिलती है exoskeleton of the arthropod specially insects में, ठीक है। अब फंजाई को अलग करने का दो तीन रीजन था। पहला, इसकी जो हेट्रोट्रॉपी थी ना, वो भी बेटा अलग थी। नॉर्मली क्या होता है कि कोई भी ऑर्गेनिज्म होता है वो पहले फूड को खाता है, इंजेशन करता है, फिर बाद में उसका डाइजेशन करता है। ये उल्टा करते थे। पहले ये क्या करते थे कि पहले ये डाइजेशन करते हैं एक्स्ट्रा सेलुलरी, और वो डाइजेशन करने के बाद वो फिर इंजेशन करते थे, मतलब खाते थे। इंजेशन का मतलब खाना। तो वो पहले डाइजेस्ट करते थे, फिर जाके वो इंजेस्ट करते थे। ये थोड़ा यूनिक लगा क्योंकि इनके पास एक्स्ट्रा सेलुलर एंजाइम्स हुआ करते थे और ये उनको हेल्प करते थे पहले किसी चीज़ को डाइजेस्ट करना, फिर ऑस्मोफिलिक वेज में उनको एब्जॉर्ब कर लेना, उनका इंजेशन कर लेना। तो ये फंजाई को अलग बनाता है। तो ये पांचवा किंगडम जो सबसे लास्ट में आया, this happened to be the fifth kingdom, और यहां से पांच किंगडम की क्लासिफिकेशन की शुरुआत हुई, ठीक है। And what were the basis? Basis क्या था बेटा? बहुत सारी चीजें है ना, जब तुम neet एग्जाम देते हो तो एक चीज तुम्हें ध्यान में रखनी है कि एनसीईआरटी की लाइन टू लाइन और इम्पोर्टेंट लाइंस आपको पढ़ना है। तो मैं अपने लेक्चर में what I trying my level best to incorporate those lines जहां से आपके क्वेश्चंस बनते हैं। मैं आपको पढ़ के और समझाता भी हूँ, दोनों चीज करता हूँ, मैं उनको अंडरलाइन भी करता हूँ। तो ये नोट्स आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं from the competition point of view.
दूसरी चीज, ऐसे क्वेश्चन सीईटी का भी सिलेबस थोड़ा अलग है क्योंकि 20% ही 11 का उन्होंने लिया हुआ और ये चैप्टर्स उसमें नहीं है। लेकिन आपको ये बेसिक, क्योंकि देखो ये चैप्टर से क्वेश्चन कहाँ से आ सकते हैं, तो रिलेटेड जो चैप्टर्स हैं, जैसे मोनेरा की बात करो, बाद में थोड़ी देर में बात करता हूँ, तो वहाँ से इस चैप्टर से 2 से 3 क्वेश्चन आते हैं, ठीक। तो बेसिक्स पे ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं और कुछ क्वेश्चन आ सकता है कि उनका इकोनॉमिक सिग्निफिकेंस क्या है, ठीक है। दूसरे चैप्टर के जो है फंजाई का थोड़ा डिटेल अपने को करना पड़ेगा, और साथ में जो health and microbes in health या फिर हेल्थ और डिजीज़ वाले जो चैप्टर्स हैं उनको मिला के भी क्वेश्चन बन सकते हैं, तो वो तुम्हें ध्यान में रखना है। कभी-कभी तुम्हें लगता है कि अरे यार ये क्वेश्चन तो है ही नहीं है, सिलेबस में नहीं है, वो ट्वेल्थ की बुक में है, तो don't worry about it. So main criteria क्या था इस क्लासिफिकेशन का? कोई भी क्लासिफिकेशन होता है, अब तक के अपने जो भी डिस्कशंस हुए हैं बेटा, उसमें एक चीज़ तो पता चल गई है, वो क्या कि कोई भी क्लासिफिकेशन होगा उसके सर्टेन बेसिक्स होंगे, सर्टेन क्राइटेरिया होगा जिसको यूज करके साइंटिस्ट लोगों ने क्लासिफिकेशन किया होगा, है ना। तो क्या क्या उन्होंने देखा था? पहला जो था सेल का स्ट्रक्चर, यहाँ पे उन्होंने बात की कि सेल प्रोकैरियोटिक है कि यूकैरियोटिक है, तो एक चैप्टर इसमें और प्ले में आएगा, वो है तुम्हारा सेल का structure and function of the cell, और सेल biology बोलते हैं। तो पहला सेल स्ट्रक्चर, ये पहला क्राइटेरिया हो गया। दूसरा उनका बॉडी ऑर्गेनाइजेशन, किस लेवल का ऑर्गेनाइजेशन है। जैसे तुमको पता होगा 3 लेवल तुम बता सकते हो, cellular organisation, tissue level organisation, organ level organisation, और जो फोर्थ वाला होता है वो organ system level of organisation, ठीक है। तो इसमें कौन से लेवल का ऑर्गेनाइजेशन है, ये भी एक बेसिक क्राइटेरिया था। तो ये तुम्हारा नंबर 2 पे हो गया। नंबर 3 मोड ऑफ न्यूट्रिशन, ये कैसे न्यूट्रिशन इनका कैसे होता है, ये 3 नंबर का क्राइटेरिया। मतलब क्या हुआ कि मोड ऑफ न्यूट्रिशन मतलब वो हेट्रोट्रॉफ हैं कि ऑटोट्रॉफ हैं, ऑटोट्रॉफ है तो फोटो ऑटोट्रॉफ हैं कि कीमो ऑटोट्रॉफ हैं। अगर वो हेट्रोट्रॉफ हैं तो क्या मोड होगा न्यूट्रिशन का, पैरासिटिज्म होगा, प्रेडेशन हो सकता है, या फिर वो दूसरे तरह का न्यूट्रिशन कर सकते हैं, है ना। तो वो तीसरे टाइप का भी न्यूट्रिशन जैसे एनिमल्स में होता है तो वो भी वो कर सकते हैं। वो टर्म्स में जानबूझ के यूज नहीं कर रहा हूँ कि तुम थोड़ा कंफ्यूज हो गए, उसके बारे में भी बात करते हैं। चौथा नंबर था रिप्रोडक्शन का। देखो रिप्रोडक्शन एक चीज तुम ध्यान दोगे कि जब टेबल उन्होंने कैरेक्टरिस्टिक्स की बनाई हुई है उसमें रिप्रोडक्शन को नहीं डाला हुआ है, लेकिन क्राइटेरिया में उन्होंने डाला हुआ है। यहाँ से कंफ्यूजन क्रिएट होता है बेटा। यहाँ पे ये लाइन मेरी नहीं है, ये एनसीईआरटी की लाइन है। तो चौथे नंबर पे उन्होंने रखा हुआ है रिप्रोडक्शन को। और पांचवा नंबर है फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप। ये तो ये पांच मेन क्राइटेरिया है। तो जब भी आप क्राइटेरिया की बात करोगे तो कितने क्राइटेरिया हैं? फाइव डिफरेंट क्राइटेरिया। ठीक है, क्या क्या है वो एक जगह पे लिख लेते हैं। तो फाइव मेन क्राइटेरिया थे। नंबर लिखने से बेटा ये फायदा होता है कि तुम्हें याद रहता है। पहला क्या था अगर तुम देखो तो वो था सेल स्ट्रक्चर। यहाँ पे तुम्हें ये देखना है कि सेल का स्ट्रक्चर कैसा है, प्रोकैरियोट है कि यूकैरियोट है। अभी उसके बारे में थोड़ी देर में बात करेंगे। और जो भी सिस्टम हम डिस्कस करेंगे ना बेटा, जो भी किंगडम, तो हम जो पांच बेसिस टेबल में है उनके बेसिस पे करेंगे। ठीक है, दूसरा क्या था? दूसरा था बॉडी ऑर्गेनाइजेशन। तीसरा क्या था उनका? तीसरा था तुम्हारा mode of nutrition. Mode of nutrition कैसे हैं, खुद खाना बनाते हैं कि दूसरे के ऊपर डिपेंड होते हैं। चौथा नंबर जो था वो था रिप्रोडक्शन। और पांचवा नंबर था वो था फाइलोजेनी और फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप। ये उन्होंने क्राइटेरिया चूज किया था। ये पांच क्राइटेरिया हो गए तुम्हारे मेनली, ये तुम्हें ध्यान रखना है, ये पांचों क्राइटेरिया तुम्हें ध्यान में रखना है। ठीक, जो उन्होंने अडॉप्ट करा था in order to classify the five kingdom, किसने? आर एच विटेकर ने। ये बातें तुम्हें क्लियर हो गई होंगी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। अब बेसिस क्या है? अब यहाँ पे देखो उन्होंने कैरेक्टरिस्टिक्स लिखी हुई है, मेन कैरेक्टरिस्टिक्स जिस पे उन्होंने ऑर्गेनिज्म को डिफाइन किया हुआ है, है ना। चलो उसके बारे में बात करते हैं। फाइव किंगडम कौन कौन से थे? फाइव किंगडम मैंने तुमको बताया, it was the Monera.
It was the Monera, it was the Protista, it was the Fungi, Plantae और एनिमलिया। ये पांच थे और पांच क्राइटेरिया थे। तो यू कैन सी प्लांट के कैरेक्टर्स क्या थे, यूकैरियोटिक होगा, मल्टी सेलुलर होगा, मैं बाद में भी बात करूंगा, फोटोसिंथेटिक होंगे, नॉन मोटाइल होंगे और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी इनके अंदर होगा। अब एनिमलिया में भी सेम बात हो गई, ठीक है, इंजेस्ट करेंगे, ये फोटोसिंथेसिस नहीं करेंगे, बाहर से लेंगे, ठीक है। अब फंजाई की बात कर लें, यूकैरियोटिक है, मल्टी सेलुलर, ये एब्जॉर्ब करेंगे, ठीक है, क्योंकि डाइजेस्ट पहले कर रहे हैं, ये नॉन मोटाइल है और सेक्सुअल है, रिप्रोडक्शन है। अब देखो एनिमल्स के बारे में क्या था कि वो मोटिलिटी दिखा रहे थे तुमको। प्रोटिस्टन में हमेशा यूकैरियोटिक होंगे, यूनिसेलुलर होंगे, मल्टीसेलुलरिटी होगी उनमें, कभी-कभी जब कॉलोनियल स्ट्रक्चर बनाएंगे, ठीक है, यूजुअली ये कैसे होंगे, यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक होंगे। मल्टीसेलुलर कब होंगे, जब वो कॉलोनी वगैरह फॉर्म करेंगे तब। देन फूड कैसे करेंगे, एब्जॉर्ब करेंगे या फिर इंजेस्ट करेंगे, फोटोसिंथेसिस कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं, सेक्सुअल और असेक्सुअल रिप्रोडक्शन दोनों होगा। प्रोकैरियोट में क्या होगा, ये फूड को एब्जॉर्ब करेंगे, जो मोनेरन की टेंडेंसी है, अलग-अलग बात करते हैं डिटेल में, और फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं, मोटाइल भी हो सकते हैं या फिर नॉन मोटाइल भी हो सकते हैं, इसके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन यहाँ पे नहीं होगा, और जो होगा भी वो पैरासेक्सुअलिटी होगी, मैं बाद में उसके बारे में बात करता हूँ, ठीक है। तो पहला किंगडम लेते हैं kingdom monera, ठीक है। अब आ, अगर तुम कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करोगे तो उन्होंने पांच कैरेक्टर की बात की थी फाइव किंगडम में, क्राइटेरिया के अलावा वो क्या क्या था, वो सेल, उसके बाद न्यूक्लियर मेम्ब्रेन की बात थी कि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है कि नहीं है, बॉडी ऑर्गेनाइजेशन कैसा है, मोड ऑफ न्यूट्रिशन कैसा है, ठीक है। ये कैरेक्टर्स थे जिनके ऊपर उन्होंने बात की थी, ठीक है। तो पहला किंगडम हम डिस्कस करते हैं, वो है kingdom monera. अब मोनेरा में एक पहली चीज जो तुम्हें देखनी है बेटा, वो ये देखनी है कि ये कैसे सेल हैं। पहला लेवल हम देखेंगे सेल स्ट्रक्चर का, है ना, सेल स्ट्रक्चर इनके पास कैसा है। फिर देखेंगे सेल वॉल है कि नहीं है, फिर हम देखेंगे न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है कि नहीं है, बॉडी ऑफ ऑर्गेनाइजेशन कैसा है और न्यूट्रिशन कैसा है। तो ये पांचों क्राइटेरिया पे इसको हम एम्फेसाइज, इस पे हम डिस्कस करेंगे और डिटेल में जाएंगे। ओके, सो मोनेरा, मोनेरा में एक चीज तुम्हें याद रखनी है कि सारे ऑर्गेनिज्म प्रोकैरियोट होंगे।
अब प्रोकैरियोट्स का मतलब पहले समझ लेते हैं, फिर I will come back to this one. Prokaryote का क्या मतलब होता है? देखो ये दो वर्ड का मिलके बना हुआ, प्रो मतलब प्रिमिटिव, कैरियोट का मतलब है न्यूक्लियस। प्रिमिटिव न्यूक्लियस, ठीक है, इन दोनों की मीनिंग मिला के प्रो का मतलब प्रिमिटिव और न्यूक्लियस, कैरियोट का मतलब होता है, कैरियन का मतलब होता है एक्चुअली न्यूक्लियस। सो जिनके पास प्रिमिटिव न्यूक्लियस है, प्रिमिटिव न्यूक्लियस का मतलब क्या हुआ बेटा कि न्यूक्लियस वेल डिफाइंड नहीं है, मतलब उसके ऊपर चारों तरफ कोई बाउंड्री नहीं है, ठीक है। तो ऐसे न्यूक्लियस को तुम इंसिपिएंट न्यूक्लियस भी बोल सकते हो, या फिर एक नाम और दे सकते हो, कोई कोई लोग इसको न्यूक्लियोइड भी बोलते हैं, ठीक। और इसमें क्या होगा, नो बाउंड्रीज, मतलब न्यूक्लियर मेम्ब्रेन एब्सेंट। तो दूसरा क्राइटेरिया जो था न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के बारे में, एब्सेंट, ठीक है। डीएनए कैसा होगा, DNA is naked, naked DNA होगा, और कैसा होगा, सर्कुलर होगा, ठीक है, सर्कुलर होगा इनका डीएनए, और no membrane bound cell organelle, मतलब ऐसे कोई भी सेल ऑर्गेनेल जिसके अराउंड मेम्ब्रेन है, तुम लोगों ने सेल चैप्टर पढ़ा होगा, no membrane bound cell organelle नहीं पढ़ा तो भी मैं बता देता हूं। जैसे इनके पास मेम्ब्रेन बाउंड सेल ऑर्गेनेल क्या होते हैं, सेल के अंदर जो सेल ऑर्गेनेल्स होते हैं, जैसे माइटोकॉन्ड्रिया, जैसे गोल्जी अपरेटस, जैसे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ठीक है, लाइसोसोम्स, इनके ऊपर एक मेम्ब्रेन की लेयर होती है, है ना, वैक्यूल्स, तो पेरोक्सिसोम्स, तो वो स्ट्रक्चर इनमें नहीं होते हैं, मतलब कोई भी सेल ऑर्गेनेल नहीं होगा एक्सेप्ट इनके पास राइबोसोम होगा, दे कंटेन, ठीक है, राइबोसोम्स होगा, वो भी कौन सा वाला, सेवेंटी एस। ये सेवेंटी एस राइबोसोम तुमको तीन जगह पे मिलेगा। सेवेंटी एस राइबोसोम कहाँ कहाँ पे तुमको मिलेगा?
मिलेगा प्रोकैरियोट्स में, सारे मोनेरेंस में मिलेगा, मिलेगा तुमको माइटोकॉन्ड्रिया में, मिलेगा तुमको क्लोरोप्लास्ट में, इसके अलावा ये कहीं नहीं मिलेगा। ठीक, तो ऐसे क्वेश्चन बनते हैं। सेवेंटी एस जो है ये एक और दिखा रहा है कि माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट ये एक्चुअली प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म से आए हुए हैं while making the eukaryotic cell. तो इनका जो लीनिएज है ये सेमी ऑटोनॉमस सेल ऑर्गेनेल्स हैं जो बाद में आए। ये हमारा चैप्टर पे डिस्कशन नहीं है तो ये चीज़ें अभी हम बात नहीं करेंगे। ओके, तो तुम्हें क्या ध्यान में रखना है कि इनके पास नेकेड डीएनए और डीएनए कैसा होगा, सर्कुलर डीएनए होगा, और कुछ केसेस में, some cases they have extra cellular chromosome, extra cellular chromosome भी होता है उसके पास, एक्स्ट्रा सेलुलर क्रोमोसोम होगा उनके पास, या एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए, इसको हम बोलते हैं प्लाज्मिड। मतलब ये न्यूक्लियस वाली जीन्स तो नहीं होगी इनके पास, लेकिन दूसरे कैरेक्टरिस्टिक्स को इम्पार्ट करेंगे। ठीक है, तो प्लाज्मिड भी इनके अंदर हो सकती है, इट्स नॉट नेसेसरी कि उनके अंदर प्लाज्मिड होगा ही। तो ये बेसिक पॉइंट है। अब आगे बढ़ते हैं, अब आते हैं कि बैक्टीरिया इनके सोल मेंबर हैं। बैक्टीरिया क्या होता है, एक प्रोकैरियोटिक सेल होता है जो यूनिसेलुलर यूजुअली होता है। ठीक है, कुछ केसेस में जैसे एक ग्रुप और होता है, अगर तुम मोनेरन की बात करो तो उनको हम तीन कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं तुम्हारी अंडरस्टैंडिंग के लिए, अदरवाइज हम इनको दो कैटेगरी में ही डिवाइड करेंगे। एक होगा आर्की बैक्टीरिया, जो कार्ल लूज ने बहुत बात की थी कि उसकी वजह से उसको सिक्स किंगडम या फिर थ्री डोमेन सिस्टम की बात हुई, तो एक आर्की बैक्टीरिया, दूसरा यू बैक्टीरिया। यू बैक्टीरिया में बैक्टीरिया के अलावा साइनोबैक्टीरिया भी आएँगे, उसके बारे में थोड़ी देर में हम चर्चा करेंगे, है ना। तो ये जितने भी मेंबर होंगे kingdom monera के, वो सारे के सारे बैक्टीरिया होंगे। ठीक, अब ये मोस्ट अबंडेंट, सबसे ज्यादा मिलते हैं, ठीक है, क्योंकि माइक्रो ऑर्गेनिज्म हर जगह पे है, हर पल पे है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म ओमनी प्रेजेंट हैं, उनको हम बोलते हैं यूबिक्विटस।
तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है वो यूबिक्विटस है, मतलब हर जगह पे मिलते हैं, हर एक कंडीशन में मिलते हैं। कुछ ही एक्सेप्शन होंगे जहाँ पे वो नहीं मिलते हैं, और ह्यूज नंबर में, थोड़ी सी अगर तुम देखोगे वहाँ पे हजारों की संख्या में मिलेंगे। और ये इतने छोटे होते हैं कि you can not see with your naked eye, आपको माइक्रोस्कोप का यूज़ करना पड़ेगा, इसलिए इनको माइक्रो ऑर्गेनिज्म बोलते हैं। माइक्रो ऑर्गेनिज्म का, माइक्रो का मतलब छोटा, ऑर्गेनिज्म का मतलब होता है लिविंग ऑर्गेनिज्म या फिर लिविंग सिस्टम। तो ऐसा लिविंग सिस्टम जिसको तुम नेकेड आई से नहीं देख सकते, you need a microscope to visualise them, तुमको माइक्रोस्कोप चाहिए उनको देखने के लिए, hence it is called as micro organism. और ये हर जगह मिलते हैं, इसलिए इसको हम बोलते हैं ऑलमोस्ट एवरीवेयर। तो एक टर्म यूज करते हैं यूबिक्विटस, इसका मतलब होता है कि ऐसा माइक्रो और ऐसा ऑर्गेनिज्म जो हर जगह पे मिले वो यूबिक्विटस है, ठीक है। और छोटी सी जगह अगर तुम देखते हो कि एक हैंडफुल ऑफ सॉइल, एक मुट्ठी अगर तुम सॉइल उठाते हो कहीं से भी, गार्डन से या मड में, तुमको hundreds of thousands of the micro organism मिलेंगे। कैसे मिलेंगे? अगर तुम्हें अगर देखना हो विदाउट माइक्रोस्कोप तो तुम उनको कैसे देख सकते हो? तो एक सिंपल एक्सपेरिमेंटल मेथड ऐसा होता है कि आप उस मिट्टी को लीजिए और उसको सलाइन में, सलाइन का मतलब होता है point nine percent N A C L, उसमें डाल दीजिए, ठीक है, और उसको मिक्स कर लीजिए और पानी निकाल के एक पेट्री प्लेट लीजिए जिस पे एक न्यूट्रिएंट अगार या फिर कोई मीडियम होगा, उस पे आप प्लेट कर दीजिए। आपको एक दिन के अंदर में दिखेगा कि lawns of the micro organism they are growing, और कहाँ नहीं है। जैसे तुम अपने कॉम्ब को चेक कर सकते हो, जो बाल कॉम्बिंग करते हो ना, यू टेक योर, uh, कॉम्ब, इसको सलाइन से वॉश कर लो और एक बाउल में या पेट्री प्लेट में तुम इकट्ठा कर लो, उसको फिर से प्लेट करो तो तुमको बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म मिलेंगे। तुमको जहाँ पे भी लगता है कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म नहीं होंगे, एक पेट्री प्लेट जिसके अंदर न्यूट्रिएंट अगार मीडियम है, पेट्री प्लेट कुछ ऐसी दिखेगी तुमको, देखा होगा तुमने ग्लास की जो पेट्री प्लेट होती है ऐसा कवर हो, इसके अंदर मीडिया है, इसको तुम ओपन कर लो फॉर फ्यू सेकेंड्स, फिर क्लोज कर दो। जहाँ पे अपने किचन में या फिर कोई कम्युनिटी किचन है या कहीं पे भी बाहर अगर तुम्हें देखना है तो क्लोज कर दो। बाद में देखोगे कि उसमें thousands of the micro organism are growing, specially in the form of colony. तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म हर जगह पे हैं और अच्छी खासी संख्या में हैं, ह्यूज नंबर। और कुछ माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो एक्सट्रीम हैबिटेट, एक्सट्रीम का मतलब होता है जहाँ पे बहुत हाई टेम्परेचर हो, एसिडिटी बहुत ज़्यादा हो या फिर अल्कलाइनिटी ज़्यादा हो, ठीक है, सैलिनिटी मतलब सॉल्ट कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा हो, जहाँ पे आप सोच भी नहीं सकते कि यहाँ पे माइक्रो ऑर्गेनिज्म ग्रो करेंगे, वहाँ पे भी वो ग्रो करते हैं। जैसे, अ, कुछ सल्फर स्ट्रीम है, तुमको पता गर्म पानी के जो झील होती है ना, लेक्स होते हैं, हॉट वाटर लेक्स, तुम्हें लगेगा इतनी गर्म पानी में माइक्रो ऑर्गेनिज्म कहाँ मिलेगा, वहाँ भी मिलते हैं ये। तो ऐसी कोई भी जगह नहीं है जहाँ पे ये नहीं मिलते हैं, लेकिन हाँ वहाँ पे जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म मिलेंगे ना बेटा वो अलग होंगे, ठीक है। तो हॉट स्प्रिंग में, डेजर्ट्स में, स्नो में, एंटार्क्टिका पे भी मिलते हैं, डीप ओशन में जहाँ पर प्रेशर बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। जो भी ऑर्गेनिज्म एक्सट्रीम क्लाइमेट में मिलेंगे उनको हम बोलते हैं एक्सट्रीमोफाइल्स। मैं इधर लिख देता हूँ, we call them as a extremophiles. इसके बारे में हम लोग बात कर चुके हैं। एक्सट्रीमोफाइल्स की हम बात करेंगे तो यूजुअली एक नाम और सामने आता है कि they happen to be archaebacteria, और आर्की बैक्टीरिया बहुत सारे मामलों में you bacteria से अलग है। क्यों अलग, हमने बात की थी, फिर से बात करेंगे, ठीक है। तो एक्सट्रीम हैबिटेट में भी मिल गए तुमको, हॉट स्प्रिंग में मिल गए तुमको, डेजर्ट्स में मिल गए तुमको, स्नो में मिल गए, डीप ओशन में मिल गए, और वहाँ पे भी वो सर्वाइव कर रहे हैं। मतलब अपने को इतने, उन्होंने इतने अच्छे से मेंटेन किया हुआ है। And these are the first organism to came. जब इवोल्यूशन हुआ तो ये सबसे पहले ऑर्गेनिज्म के ग्रुप थे जो आए एग्जिस्टेंस में। I am just keeping virus aside, ठीक है। और प्रोकैरियोटिक सेल सबसे पहले एवोल्यूशन में आया, फिर बोलते हैं कि उनसे यूकैरियोटिक सेल बने, फिर मल्टी सेलुलरिटी आई और टिश्यू लेवल डेवलप हुआ, फिर वहाँ से ऑर्गन बने, फिर ऑर्गन सिस्टम आया। That is how the evolution is coming, ठीक है। और बहुत सारे इनके ऑर्गेनिज्म ये पैरासाइट भी हैं, इन्फेक्शन भी कर सकते हैं, सबको पता है कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन के बारे में, ठीक है। और ये फोटोसिंथेसिस भी कर सकते हैं। तो ये बहुत ही अलग ग्रुप है ऑर्गेनिज्म का, अपने आप में एक ह्यूज ग्रुप है जो अलग-अलग क्लाइमेटिक कंडीशन में मिल रहे हैं, हर जगह मिल रहे हैं, और इनका न्यूट्रिशनल जो तरीका है वो भी अलग है, इनका जो मेटाबॉलिज्म है वो भी बहुत अलग-अलग तरीके का है, और यूजुअली यूनिसेलुलर है। इन केस ऑफ कॉलोनिज्म यहाँ पे जहाँ पे फिलामेंट फॉर्म होता है वहाँ पे वो मल्टीसेलुलरिटी भी तुम्हें दिखा सकते हैं, ठीक है। अब इनको हम चार कैटेगरी में बांटा हुआ हमने, और ये जो चार कैटेगरी है ना बेटा, हम you bacteria की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो चार कैटेगरी में इनको हमने बांटा हुआ है। कौन कौन से, उनके शेप के हिसाब से। अगर स्फेरिकल, मैं डायग्राम भी दिखाता हूँ, अगर स्फेरिकल होंगे, ठीक है, राउंड अगर होंगे तो उनको हम राउंड या फिर ओवल शेप होंगे तो उनको हम कॉकाई बोलेंगे। Cocci is a plural, coccus is singular. अब वो चेन में हो सकते हैं, क्लम में हो सकते हैं, वो बात की बात है। दूसरा होता है रॉड शेप्ड। जब भी ये रॉड शेप्ड होंगे तो इनको हम बोलेंगे बैसिलस।
प्लूरल इसका बैसिलाई होगा। अगर कॉमा शेप्ड होंगे, कॉमा शेप्ड तुमको पता है, ऐसे मैं दिखाता हूँ डायग्राम, तो इनको बोलोगे विब्रियम, ठीक है। कॉलेरा एक डिजीज होती है, वो विब्रियो कॉलेरा की वजह से होती है। देन चौथा जो शेप है इसका स्पाइरल, ऐसे ऐसे होंगे स्प्रिंग की तरह, तो उसको बोलेंगे स्प्रिलियम, और spirilla is the plural word for it, ठीक है। तो यू एम लगा हुआ है अगर यहाँ पे देखो तो ये सिंगुलर, अगर ए आ गया लास्ट में तो ये प्लूरल, समझा इतना? तो बैक्टीरिया जो होते हैं बेटा वो हर जगह पे मिलते हैं, कोई भी ऐसी जगह नहीं होती है जहाँ पे वो नहीं मिलते हैं। एम्बियंट कंडीशन ले लो या फिर एकदम एक्सट्रीम कंडीशन ले लो, डेजर्ट ले लो, स्नो ले लो, हॉट स्प्रिंग ले लो, हर जगह पे बैक्टीरिया मिलते हैं। हाँ, जो एक्सट्रीम कंडीशन होंगी वहाँ पे कोई स्पेसिफिक टाइप के बैक्टीरिया मिलेंगे, अदरवाइज जहाँ पे एम्बियंट, जहाँ पे ह्यूमिडिटी ठीक ठाक है, टेम्परेचर बहुत ज़्यादा नहीं है, तो वहाँ पे तुम्हें अलग ग्रुप के माइक्रो ऑर्गेनिज्म मिलेंगे, ठीक है। वो बहुत सारे फैक्टर्स उनको अडॉप्ट करने में, मतलब उनमें भी अडॉप्टेशन की एबिलिटी बहुत ज़्यादा है। उसके अलावा इन्फेक्शस भी हो सकते हैं, पैथोजेनिक भी हो सकते हैं, और दुनिया का कोई भी ऐसा सिस्टम नहीं है एक्सेप्ट सर्टेन लैब्स जो बैक्टीरिया फ्री हो। हर जगह बैक्टीरिया होते हैं, आपके बालों में, आपके स्किन के ऊपर, है ना। आप बहुत बार ये प्रोटेक्शन का भी काम करते हैं, आपके स्किन के पीएच को भी बहुत हद तक मेंटेन करने की, सेबेसियस सिक्रीशन के अलावा आपके वो उनके जो सिक्रीशंस होते हैं आपके स्किन के पीएच को थोड़ा एसिडिक रखते हैं, जो अच्छे वाले बैक्टीरिया हैं आपके गट्स में मिलते हैं। तो बैक्टीरिया भी अच्छे बुरे तुम कैटेगराइज कर सकते हो। जो अच्छे वाले होते हैं वो हमारी हेल्प करते हैं, और जो बुरे वाले होते हैं, जो बैड बैक्टीरिया होते हैं ना बेटा, वो हमें हार्म करते हैं, हमारे ऊपर डिजीज फैलाते हैं, ठीक है। You understood that? और आपस में भी इनका कंपटीशन होता है, अच्छे वाले कोशिश करते हैं बुरे वाले ग्रो ना करें, बुरे वाले कोशिश करते हैं कि अच्छे वाले ना आए, ठीक है। इसलिए आप कर्ड खाते हो, curd is full of bacteria, lactobacillus bacteria उसके अंदर बहुत होता है, आपके गट को हेल्दी रखता है, इसलिए आप कर्ड खाते हो, है ना। हमारे जितने भी रिचुअल्स होते हैं हर में कर्ड खाते हो, आप ताक पीते हो, है ना। तो उससे क्या होता है बेटा कि वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो अच्छे वाले हैं अपनी बॉडी में आप इनकॉर्पोरेट कर रहे हो। आप फर्मेंटेड फूड खाते हो, उसमें भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं, वो सारे हमें हेल्प करते हैं हमारे सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करने में। तो ये बातें तो हमने कर ली। अब इनका शेप देखो, एक बारी मैंने बोला था डायग्राम दिखाता हूँ। तो अगर ये स्फेरिकल है बेटा, तो स्फेरिकल होंगे तो कैसा होगा, ऐसे होंगे।
राउंड स्ट्रक्चर होगा इनका ऐसा, ठीक है। और रॉड शेप्ड होंगे तो उनको बैसिलाई बोलेंगे, और कहीं कहीं पे तुमको स्पोर भी दिख रहे हैं इनके, कैन सी हियर। इसके बारे में बात करते हैं। अगर वो स्पाइरल हो गया, ऐसे शेप्ड है, ठीक है, या ऐसा शेप है तो स्पिरिलम हो गए, स्पाइरल शेप है, और कॉमा शेप्ड है तो उनको हम बोलेंगे विब्रियो। तो ये कितने शेप हो गए? चार, फोर डिफरेंट शेप्स, ठीक है। और ये चार ग्रुप हैं, और बहुत बारी नाम में भी तुम देखोगे, नाम से भी, जैसे लैक्टोबैसिलस का भी मैंने नाम लिया, जो आ, मिल्क को कर्ड में कन्वर्ट करता है। कर्ड के अंदर बहुत सारे लैक्टोबैसिलस होते हैं जो अच्छे वाले बैक्टीरिया हैं, है ना। तो लैक्टोबैसिलस, लैक्टो का मतलब मिल्क से रिलेटेड, जो मिल्क की शुगर होती है ना उसको लैक्टोज बोलते हैं। बैसिलस का मतलब क्या है, वो रॉड शेप्ड होंगे, ठीक है। माइक्रोकॉकस और स्ट्रेप्टोकॉकस, उसका मतलब क्या हुआ कि वो या तो चेन में है या फिर ग्रुप में है, और स्फेरिकल या फिर ओवल शेप्ड है उनका, तो उनको कॉकाई या फिर कॉकस बोलते हैं, ठीक है। स्पिरिलम, राइजोस्पिरिलम या फिर एजोस्पिरिलम, ये सारे बायोफर्टिलाइजर में यूज होते हैं। तो ये क्या होते हैं, इनका जो शेप होगा ना बेटा वो स्पाइरल होगा। ये नाम तुम्हें थोड़े अलग लग रहे होंगे, बट शेप के ऊपर इनके नाम दिए गए हैं। ऐसे विब्रियो, मैंने कॉलरा एक डिजीज होती है, आई गेस सबको पता है, विब्रियो कॉलरा एक बैक्टीरिया होता है, उसकी वजह से होती है, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गया। इसे स्टेफेलोकोकस हो गया या फिर सेल्मोनेला हो गया, सो सबके शेप अलग अलग होते हैं। न्यूमोनोकॉकस हो गया, तो कॉकस वर्ड आएगा तो आपको क्या समझना है कि उसका शेप स्फेरिकल होगा। बैसिलस आया तो उसका मतलब रॉड शेप्ड होगा, ये रॉड शेप्ड हो गया। स्पिरिलम आया तो स्पाइरल शेप्ड, और कॉमा शेप्ड अगर है उसका शेप, उसका मतलब वो विब्रियो है, और स्फेरिकल या राउंड है, और राउंड तो कैसा होगा बेटा, कॉकस या कॉकाई। तो ये इनके चार शेप हैं, जो चार अलग अलग शेप है जो तुम देख भी पा रहे हो, ये उनके शेप के ऊपर उनके नाम दिए गए होते हैं। तो ये चार तरह के ही बैक्टीरिया के शेप होते हैं जिसके बारे में तुम्हें जानना है।
<clears throat> अब आ जाते हैं थोड़ा और डिटेल में, ठीक है। तो बैक्टीरियल स्ट्रक्चर जैसे मैंने बोला कि वेरी सिंपल है, बहुत ज़्यादा आसान है समझना, क्योंकि ये कॉम्प्लिकेशन बहुत कम लेवल पे है, बट उनका जो बिहेवियर होता है ना बेटा, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होता है। बिहेवियर का मतलब क्या कि कौन से कंडीशन में वो ग्रो करते हैं। पहला तो उनका हैबिटेट हो गया, कहाँ पे ग्रो कर रहे हैं, एम्बियंट कंडीशन में है कि एक्सट्रीम कंडीशन में है, हाई टेम्परेचर पे है, हाई सॉल्ट पे है, ठीक है, या फिर लो टेम्परेचर पे है, ठीक है, एकदम ड्राई एरिया में है। तो उनका जो क्लाइमेटिक कंडीशन होगी, जो उनका हैबिटेट होगा, जहाँ पे वो मिल रहे होंगे, वहाँ पे उन्होंने एडॉप्टेशन किया हुआ है। तो वो एडॉप्टेशन उनको हेल्प करेगा उनके कॉम्प्लेक्स बिहेवियर में, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है। और इनका अगर देखोगे कि जैसे एरिया होंगे वहाँ पे उनको मेटाबॉलिक डाइवर्सिटी, मेटाबॉलिज्म का मतलब तुमने, मैंने पहले भी तुम लोग को बताया हुआ है, मेटाबॉलिज्म दो वर्ड का मिलकर बना हुआ है, कैटाबॉलिज्म मतलब क्या ब्रेक डाउन करेंगे ये, दूसरा एनाबॉलिज्म क्या सिंथेसाइज करेंगे, इसका मतलब होता है ब्रेक डाउन, कॉम्प्लेक्स कंपाउंड को ब्रेक डाउन करेंगे, और ये इसका मतलब होता है सिंथेसिस, क्या बनाएंगे सिंपलर सब्सटेंस को यूज करके। तो इनकी जो मेटाबॉलिक डाइवर्सिटी होती है बहुत अलग-अलग होती है कि किस पे ये डिपेंडेंट है, अपने फूड हैबिट के लिए, अपने सर्वाइवल के लिए, है ना। मैंने जैसे बोला कि ऑटोट्रॉप हो सकते हैं, ये, ये हेट्रोट्रॉप्स हो सकते हैं। हेट्रोट्रॉप में भी दो कैटेगरी होगी, आगे बात भी करेंगे। एक जो डिकम्पोजर होगा, जो डेड ऑर्गेनिक मैटर को डिकम्पोज करेगा, जैसे ह्यूमन बॉडी है अगर कहीं पड़ी है या फिर एनिमल की बॉडी है, तो विद द टाइम वो डिग्रेड होती है। तो डिग्रेड अपने आप नहीं होती है, उसको डिग्रेड करने में काफ़ी हद तक बैक्टीरिया का हेल्प होता है और कुछ फंगस भी उसमें हेल्प करते हैं। तो बैक्टीरिया डिकम्पोजर भी हो गए। फिर बैक्टीरिया क्या कर सकते हैं, बैक्टीरिया कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मैटर को सिंपलर इनऑर्गेनिक मैटर में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो ऐसे बैक्टीरिया को हम सैप्रोफाइट या फिर डिकम्पोजर बोलेंगे। दूसरा होता है कोई पैरासाइट भी हो सकते हैं, किसी को इन्फेक्शन करें और वहाँ के उसके बॉडी से फूड मटेरियल लें, तो ये हेट्रोट्रॉपिक हो सकते हैं। फिर ऑटोट्रॉप में क्या होगा कि वो अपना फूड फिर खुद से मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, उसके बारे में हम डिटेल में बात करते हैं, ठीक है। और किसको और कैसे यूटिलाइज कर रहे हैं, जैसे एक सिंपल एग्जांपल देता हूँ। आजकल एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है प्लास्टिक्स, है ना, पॉलीथीन। अगर हमें नेचुरल, अभी ऐसा नहीं कि बैक्टीरिया नहीं है जो प्लास्टिक्स को डिग्रेड ना कर पाए, बहुत सारी चीज़ें ई वेस्ट हो गया, पॉलीथीन, प्लास्टिक्स, टिन कैन और अलग अलग मटेरियल के जो चीज़ें हैं जो हम फेंकते हैं नेचर में, और उनका वो डिग्रेडेड नहीं होते, मतलब उसका बायोडिग्रेडेशन नहीं होता, उसको नॉन बायोडिग्रेडेबल बोलते हैं। वो किस लिए होता है? क्योंकि हमारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म उसके लिए नहीं है। माइक्रो ऑर्गेनिज्म नहीं है उसका मतलब क्या कि उस माइक्रो ऑर्गेनिज्म के पास वो एंजाइम्स नहीं है जो उनको डिग्रेड कर सके। तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म के अंदर जो एंजाइम्स होते हैं ना बेटा, वो डिग्रेड कर सकते हैं। तो जिस दिन हमें ये सक्सेस मिल गई कि polythene degrading bacteria huge number में हमें ग्रो करने में सक्सेसफुल हैं, तो प्लास्टिक वाली प्रॉब्लम हम ख़त्म कर देंगे। नहीं तो तुमको पता है कि कितने सालों तक पड़ी रहती है विदाउट बीइंग डिग्रेडेड। ऐसे ई वेस्ट, इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट, आपके मोबाइल फ़ोन, दूसरे इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स या फिर आपके कंप्यूटर के पार्ट्स आप जो ख़राब होने के बाद फेंक देते हो, तो एक तरीका तो उसका होता है कि आप यूज़ करें chemical methods to disorganise it. लेकिन सबसे जो कैपेबल मेथड होता है और चीपेस्ट मेथड होता है वो होता है बैक्टीरिया, माइक्रो ऑर्गेनिज्म का यूज़ करके। तो वो हमारा Science उधर भी जा सकता है, ठीक है। तो मोनेरेंस बहुत इंपॉर्टेंट है, विदाउट मोनेरेंस हमारी लाइफ चल ही नहीं सकती। You can not think about the life without micro organism, जो आपको दिखते नहीं हैं लेकिन बहुत यूजफुल होते हैं, ठीक है। तो बहुत सारे जो होते हैं वो अपना फूड खुद से बना सकते हैं। कहाँ से फूड बनाएंगे? जो इनऑर्गेनिक सबस्ट्रेट होंगे उनको हम दो कैटेगरी में रख सकते हैं, डिटेल में बात करते हैं। एक फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रॉप, फोटो का मतलब होता है लाइट, तो उनको एनर्जी कहाँ से मिलेगी? लाइट से। दूसरे जो होते हैं कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉप, कीमोसिंथेटिक मतलब ये एनर्जी कहाँ से लेंगे? केमिकल से लेंगे, ठीक है। तो केमिकल ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक दोनों हो सकता है, उसको यूटिलाइज करेंगे, उससे जो एनर्जी मिलेगी उससे वो अपना फूड मैन्युफैक्चर करेंगे। तो दो कैटेगरी इनकी हो गई। और बैक्टीरिया हेटेरोट्रॉप भी हो सकते हैं, ठीक है। हेटेरोट्रॉप का मतलब क्या कि they can not make their own food, तब उसके फूड के लिए वो क्या होगा, वो दूसरों पे डिपेंडेंट होंगे। किस पे डिपेंडेंट हो सकते हैं? दूसरे ऑर्गेनिज्म पे या फिर डेड ऑर्गेनिक मैटर पे। डेड ऑर्गेनिक मैटर जिसको हम लोग बोलते हैं डीकम्पोजर।
या फिर वो पैरासाइट भी हो सकते हैं जो दूसरे ऑर्गेनिज्म पे डिपेंड रहेंगे। तो ये इनकी कैटेगरी इनको और भी ज़्यादा डाइवर्स बनाती है। और सिंस मैंने बोला कि ये एवोल्यूशन में आने वाले पहले ऑर्गेनिज्म थे तो इनको बहुत टाइम मिला है डेवलप होने में, इसलिए इनकी बहुत ज़्यादा वैरायटीज़ हैं और इनका एग्जिस्टेंस ख़त्म नहीं हुआ। ठीक, तो ये वाला पार्ट अभी हमने डिस्कस नहीं किया, पहले ये वाले पार्ट पे हम डिस्कस कर लेते हैं। मैं डिटेल में आता हूँ दोनों पार्ट पे फिर से। एक बेसिक आइडिया मैं तुमको देता हूँ। ये तुम्हारे बैक्टीरिया हैं, ठीक, ये ऑटोट्रॉप हो सकते हैं, ऑटोट्रॉप इन द सेंस कि अपना फूड खुद मैन्युफैक्चर करेंगे। और इसमें दो ग्रुप हैं, एक है फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रॉप्स, दूसरा है कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉप्स। ठीक, एक लाइट को यूज करेंगे as a source of energy, दूसरा केमिकल्स का यूज करेंगे। दूसरी जो कैटेगरी है बेटा वो है हेट्रोट्रॉप्स की। हेट्रोट्रॉप्स का मतलब क्या, जैसे हम लोग हैं दूसरों पे डिपेंडेंट है, प्लांट पे डिपेंडेंट है, दूसरे एनिमल पे डिपेंडेंट है फूड के लिए, वैसे ये भी हैं। तो इसमें दो कैटेगरी है, या तो ये पैरासाइट बन के प्लांट और एनिमल के बॉडी में रहें, वहाँ से फूड लें, या फिर वो डेड ऑर्गेनिक मैटर, जैसे प्लांट का कोई पार्ट पड़ा हुआ है सॉइल में, एनिमल का पार्ट पड़ा हुआ है, है ना, आपने वेजिटेबल्स के जो अनयूज पार्ट है वो फेंके हुए हैं, वो सारे डेड ऑर्गेनिक मैटर, प्लांट की लीव्स पड़ी हुई हैं, उसके स्टेम के टुकड़े पड़े हुए हैं, तो all those parts are basically dead organic matter. वो ऑर्गेनिक है बट डेड है, डेड मतलब वो मेन बॉडी से डिटैच्ड हैं, उसमें लाइफ नहीं है, लेकिन उसके अंदर प्रोटीन है, उसके अंदर फैट्स हैं, उनके अंदर कार्बोहाइड्रेट्स हैं, उनके पास दूसरे कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मैटर हैं जिसको बैक्टीरिया यूटिलाइज कर सकती है अपने यूज के लिए। ठीक है, उसको वो ऑक्सीडाइज कर सकते हैं और वहाँ से वो फूड मटेरियल एब्जॉर्ब कर सकते हैं। एक कैटेगरी और बताना जरूरी है बैक्टीरिया की, ये एनारोबिक और एरोबिक दोनों हो सकते हैं, मतलब ये एरोबिक भी हो सकते हैं, मतलब इनको ऑक्सीजन चाहिए, और ये एनारोबिक हो सकते हैं जिसका मतलब इनको ऑक्सीजन नहीं चाहिए। एरोबिक का मतलब ऑक्सीजन डिपेंडेंट, ठीक, तो वहाँ भी इनका काम चल जाता है। दूसरा होता है जिनको ऑक्सीजन नहीं चाहिए, ऑक्सीजन इंडिपेंडेंट, जो इनिशियली बैक्टीरिया आए जिनको ऑक्सीजन यूज करने की आदत नहीं थी, वो एनारोबिक है। अब इसमें भी फैकल्टेटिव और ऑब्लिगेट हो सकते हैं, वो अलग इशू हो गया। और दूसरी कैटेगरी इसके बारे में हम बात करेंगे डिटेल में, वो है तुम्हारा आर्की बैक्टीरिया। आर्की वर्ड का मतलब ये है कि एंशिएंट, I think ancient, जो पुराने हैं। लेकिन तुम हमारा जो लास्ट लेक्चर था मैंने तुमको बताया कि इनमें यूकैरियोटिक से भी ज़्यादा सिमिलरिटी है। इनका जो मॉलिक्यूलर biology है वो बिल्कुल अलग है। इनके पास सेल वॉल नहीं है, इनके पास डीएनए को पैकेज करने वाला हिस्टोन है जो यूकैरियोटिक सिस्टम में मिलता है, है ना। और इनका जो मेम्ब्रेन का स्ट्रक्चर वो भी थोड़ा अलग है कंपेयर टू द यूकैरियोट और प्रोकैरियोट, ठीक। इनके तीन मेजर पार्ट हैं। एक जो तुम्हारा इनका पार्ट है उसको बोलते हैं हम हेलोफाइल। हेलोफाइल का मतलब होता है सॉल्ट लविंग। हेलोफाइल का मतलब होता है ये सॉल्ट लविंग है, मतलब हाई सॉल्ट कंसंट्रेशन में ग्रो करेंगे, ठीक है। मतलब क्या हुआ कि हाई सैलिनिटी, जहाँ पे सॉल्ट ज़्यादा है वहाँ पे ग्रो करेंगे, ठीक है, हाई सैलिनिटी पे ग्रो करेंगे। थर्मोफाइल मतलब टेम्परेचर लविंग, हाई टेम्परेचर पे ग्रो करेंगे, ग्रो ऑन हाई टेम्परेचर। जैसे मैंने तुमको बताया कि हॉट वाटर स्प्रिंग है तो वहां पे ये ग्रो करेंगे। मेथेनोजेंस जो मेथेन को प्रोड्यूस करेंगे, मेथेन प्रोड्यूसिंग। अच्छा, इनके बारे में इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि ये एक ऐसा ग्रुप है ना बेटा जो मेथेन को प्रोड्यूस भी कर सकता है और मेथेन को डिग्रेड भी कर सकता है, ठीक है। तो वो अलग टाइप के कुछ ही बैक्टीरिया हैं अदर देन the Archaebacteria जो मेथेन को डायरेक्टली डिग्रेड कर सकते हैं। और ये मेथेन बहुत काम का होता है, जैसे गोबर गैस प्लांट है उसमें जो आ, गैस निकलती है ना बेटा वो मेथेन है। Okay, let me have some water, will continue. चलो आगे बढ़े, ये चीज़ें तुम्हें समझ में आ गई होंगी। अब कुछ ऑर्गेनिज्म है, देखो लेफ्ट हैंड साइड में जो है ये तुम्हारे आर्की बैक्टीरिया हैं, कुछ कुछ मैंने इंटरनेट से निकाली हुई हैं तुम्हारे लिए फोटोज। ये तुम्हारे आर्की हैं इस साइड वाले आर्की बैक्टीरिया, और ये साइड जो है तुम्हारा वो है यू बैक्टीरिया का, ठीक है। You bacteria में तुम देखो, तुमको दिख रहा ग्लियोकैप्सा या फिर एनाबिना, ठीक। ये क्या है? ये दोनों साइनोबैक्टीरिया के एग्जाम्पल है। अब एक वर्ड और तुम्हें मिल रहा है यहाँ पे you bacteria में, एक ग्राम पॉजिटिव और एक ग्राम निगेटिव।
ठीक है, और इनके मूवमेंट्स भी दिखा रहे हैं, इनके बारे में थोड़ी देर में बात करते हैं। अब यहाँ पे देखो मिथेनोस्पिरिलम, स्पिरिलम का मतलब क्या होगा, उनका शेप का कैसा होगा, स्पाइरल। मिथेनोबैक्टीरियम, ये सारे आर्की बैक्टीरिया है। थर्मोएसिडोफाइल्स, थर्मोएसिडोफाइल्स जो होते हैं ये हाई टेम्परेचर और high acidic condition, high acidic का मतलब लो पीएच, तो ये हाई टेम्परेचर और लो पीएच पे ग्रो कर सकते हैं, ठीक है। मिथेनोजेनियम और मिथेनोबैक्टीरियम, बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं जो तुम्हें आर्की के और इसके दिख रहे हैं, इसके बारे में प्रॉपर हम डिस्कशन करते हैं। और एक पहले मैं बेसिक आइडिया भी मैं तुमको दे देता हूँ, then will discuss it in detail, ठीक है। अब थोड़ी बात कर लेते हैं और इंफॉर्मेशन मोनेरन के बारे में कि इनके मोड ऑफ रिप्रोडक्शन कैसे होंगे। तुम्हें ध्यान रखना है कि मोनेरा में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं होता है। प्योर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का मतलब होता है दो चीज़, एक चीज़ क्या होती है कि मियोसिस होना चाहिए, गैमीट फॉर्मेशन होना चाहिए और गैमीट का फ्यूजन होना चाहिए, जो नहीं होगा, मतलब sexual reproduction in true sense absent है। पैरासेक्सुअलिटी मिलती है, उसके बारे में बात करेंगे। तो पहला जो मेन कॉमन तरीका है इनका वो है बाइनरी फिशन, एक से दो में देखो ब्रेक हो रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज तुम्हें ध्यान रखनी है कि ये अगर यूकैरियोटिक सिस्टम होता तो उसके अंदर माइटोसिस होती। माइटोसिस का मतलब क्या होता है कि जो जेनेटिक मटेरियल है वो इक्वली डिवाइड होता है। साइटोप्लाज्म के बारे में मैं नहीं बोल सकता क्योंकि माइटोसिस के भी दो तरीके होते हैं। एक माइटोसिस का तरीका होता है कि जहां पे साइटोप्लाज्म इक्वली डिवाइड करता है, सिमेट्रिकल माइटोसिस। दूसरा होता है कि जहां पे साइटोप्लाज्मिक कंटेंट जो है वो इक्वली डिवाइड नहीं होता है, वो होता है असिमेट्रिकल, ठीक है। तो यहाँ पे वो माइटोसिस नहीं होगी, यहाँ पे जो हो रहा है यहाँ पे माइटोसिस नहीं होगी, माइटोसिस से रिलेटेड होंगे, ऑलमोस्ट इक्वल पार्ट जाएगा लेकिन same part amount of the DNA will not go, ठीक है। वो चांस इवेंट है, ये बात तुम्हें समझ में आनी चाहिए। आगे जब तुम पढ़ोगे ये चैप्टर्स तो तुम्हें ये और अच्छे से समझ में आएगा। या फिर इनके अंदर बडिंग हो सकती है कुछ केसेस में, ठीक है। और वेरी रेयरली सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, मैंने बोला क्या कि कॉन्जुगेशन मेथड है, तीन मेथड है एक्चुअली, उसको हम बोलते हैं parasexuality. This is not the sexuality, it is parasexuality.
असेक्सुअलिटी की बात करते हो तो देखो पैरासेक्सुअलिटी में क्यों बोल रहा हूँ, नॉर्मली जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है वो बाई पेरेंटल होता है, यहाँ पे भी हो रहा है, बट जो जाइगोट फॉर्मेशन हो रहा है वो नहीं होगा। कैसे नहीं होगा मैं उसके बारे में बात करेंगे थोड़ी देर में, ठीक है। चलो, तो ये रेयर है और इसको क्या बोलते हैं, पैरासेक्सुअलिटी। तो मेन जो उनका होगा वो फिशन होगा, ठीक है। और एक और कंडीशन है कि ये स्पोर बनाते हैं। वो कब बनाते हैं, कोई भी ऑर्गेनिज्म स्पोर कब बनाएगा, जब कंडीशन अनफेवरेबल होगी, when the conditions are unfavourable. Unfavourable का मतलब कि टेम्परेचर या तो ज़्यादा हो, वाटर की स्केर्सिटी हो, या फिर फूड मटेरियल अवेलेबल ना हो, तो अपने को वो इन केस या इनकैप्सुलेटेड कर देते हैं एक थिक स्ट्रक्चर के अंदर, ठीक है। कुछ ऐसा स्ट्रक्चर बनाएँगे वो थिक, जिसके अंदर वो रहेंगे, तो ये उनका स्पोर हो गया, एंडोस्पोर स्पेशली, ठीक है। और ये बहुत रेजिस्टेंट होता है, ये हीट रेजिस्टेंट होता है, मॉइस्चर को रिस्पॉन्ड करता है, क्योंकि जब भी मॉइस्चर मिलेगा तो वो जर्मिनेट करेगा, अदरवाइज वो बहुत रेजिस्टेंट होगा, हाई टेम्परेचर को विदस्टैंड करेगा, ठीक है। तो ये स्पोर प्रोड्यूस, सारे बैक्टीरिया स्पोर प्रोड्यूस करते हैं ये जरूरी नहीं है। There are certain bacteria which are spore producing, other bacteria they are not spore producing, ये तुम्हें ध्यान में रखना है, ठीक है। और इनका जो पैरासेक्सुअलिटी है वो प्रिमिटिव टाइप है, डीएनए ट्रांसफर का, जो एक बैक्टीरिया से दूसरे बैक्टीरिया को जाता है, ठीक। उसमें जो कॉन्जुगेशन है वो नेचुरल टाइप है, बाकी दो और मेथड है जो इनडायरेक्ट मेथड है, जो नेचुरल मेथड नहीं है, वो है ट्रांसफॉर्मेशन और ट्रांसडक्शन। तो तीन तरीके हो गए इनके अंदर पैरासेक्सुअलिटी के। इसका मतलब होता है डीएनए ट्रांसफर, ठीक। पहला जो होगा ट्रांसफॉर्मेशन, ये आर्टिफिशियल मेथड है, नेचुरल मेथड नहीं है, ठीक है। इसमें नेकेड डीएनए का ट्रांसफर होता है, कोई हेल्प करेगा, फैसिलिटेटेड होता है। दूसरा होता है ट्रांसडक्शन, इसको हेल्प करता है फैसिलिटेटेड बाय बैक्टीरियोफाज। जब एक बैक्टीरियोफाज एक बैक्टीरिया से दूसरे बैक्टीरिया में जब ये फाज जाता है तो कुछ क्रोमोसोमल डीएनए उस बैक्टीरिया का अपने साथ ले जा सकता है। I am using word ले जा सकता है, ले जाता है नहीं, ले जा सकता है। इट मे कैरी और इट मे नॉट कैरी, ठीक, वो ट्रांसडक्शन हो गया। जो नेचुरल मेथड है वो है कॉन्जुगेशन। इसमें बैक-, दो बैक्टीरिया का डायरेक्ट रोल होता है, ये नेचुरल मेथड है। ये थ्रू कॉन्जुगेशन ट्यूब होता है और ये नेचुरल मेथड है। तो एक तरीका ये दिखाता है कि कैसे सेक्सुअल प्रोडक्शन इवॉल्व हुआ होगा, उसका एक बेसिक आइडिया ये बताता है। तो इसके बारे में थोड़ी देर में और बात करेंगे। Have a good diagram in the end, I will show you that as well. <clears throat> अब आ जाते हैं आर्की बैक्टीरिया पे। आर्की बैक्टीरिया के बारे में मैंने कुछ इन्फॉर्मेशन तुमको दी थी। नो पेप्टाइडोग्लाइकॉन जो कि यू बैक्टीरिया में होती है, ठीक है, और plasma membrane is different. Molecular biology का मतलब क्या होता है, जो रेप्लिकेशन, ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन होते हैं, ठीक है। Biology is similar to eukaryotes, ठीक है, और फाउंड इन एक्सट्रीम हैबिटेट, उसका हम लोग बहुत फायदा उठाएँगे, इसलिए इसको एक्सट्रीमोफाइल्स भी बोलेंगे। We call it as a extremophiles as well. Extremophiles दो वर्ड का बना हुआ है ये। एक्सट्रीमो का मतलब एक्सट्रीम कंडीशन में, जो हार्श कंडीशन है वहाँ पे, और फाइल्स का मतलब होता है loving. So extreme condition lover.
lover. So they love extreme condition in order to grow there. ठीक, वो एक्सट्रीम कंडीशन क्या हो सकती है? High temperature, low temperature, high acidity, high alkalinity and इधर मैं लिखता हूँ हाई सॉल्ट कंसंट्रेशन, क्योंकि नॉर्मल ऑर्गेनिज्म इस कंसंट्रेशन पे ग्रो नहीं कर सकता। ठीक है, हाई एसिडिटी का मतलब लो पीएच, इसका मतलब वेरी हाई पीएच। ठीक है, टेम्परेचर बहुत हाई भी वो विथस्टैंड कर सकते हैं। These are the extreme condition. ये क्या है बेटा? ये सारी एक्सट्रीम कंडीशंस हैं जहां पे इनको ग्रो करना है। ठीक है, और इनकी थ्री कैटेगरीज हैं जहां पे मैंने तुमको डायग्राम में भी दिखाया। वो है मेथेनोजेंस जो मेथेन को प्रोड्यूस करते हैं, थर्मो एसिडोफाइल्स मतलब हाई टेम्परेचर और हाई एसिडिटी, ये दोनों मिला के, हाई टेम्परेचर और हाई एसिडिटी मिला के थर्मो एसिडोफाइल्स। और हाइलोफाइल्स का मतलब होता है सॉल्ट लविंग, जो हाई सॉल्ट पे ग्रो करते हैं। फाइल्स का मतलब होता है लविंग। हे आर्के बैक्टीरिया के बारे में हम लोग बात कर रहे थे। आर्के बैक्टीरिया के बारे में हम मैंने बताया कि high temperature, low temperature, low मतलब very low temperature, high acidity और हाई एल्कलिनिटी। लेकिन जो इसका डिवीजन हुआ है ना वो तीन कैटेगरी में हुआ है। एक है तुम्हारा मिथेनोजन। मिथेनोजन का मतलब होता है बनाने वाला, जनरेट करने वाला, तो जो एक मिथेन प्रोड्यूसिंग है। दूसरा थर्मोएसिडोफाइल्स जो हाई टेम्परेचर और हाई एसिडिटी को पसंद करते हैं। ठीक है, उस कंडीशन में नॉर्मल बैक्टीरिया सर्वाइव नहीं कर सकता लेकिन वो सर्वाइव करते हैं। तीसरा हेलोफाइल। हेलोफाइल का मतलब होता है कि salt loving bacteria, those bacteria which loves salt, high salt concentration, they can easily survive. So these are the three category of the bacteria. So methanogen के बारे में एक बार थोड़ी बात कर लेते हैं। मेथेनोजन बैक्टीरिया क्या करते हैं? ये मीथेन को प्रोड्यूस करते हैं। एग्जाम्पल तुम्हारा है बायोगैस प्लांट या फिर रूमिनेंट्स, जो कैटल्स होते हैं ना बेटा, काऊ बफेलोज, उनके जो स्टमक होते हैं वो सेवरल चैम्बर्ड होते हैं, उनके अंदर भी मिलते हैं। ठीक है, तो वो उसको बोलते हैं र्यूमेन। उस स्टमक को हम क्या बोलते हैं? र्यूमन ऑफ द कैटल्स। और ये क्या करते हैं बैक्टीरिया बेटा? CO2 को कन्वर्ट करते हैं मीथेन में। So they basically convert CO2 into the methane. Even swampy area जहाँ पे दलदल वाले रीजन्स होते हैं, जहाँ पैडी फील्ड हो गया, स्वैम्पी एरिया जहाँ पे मॉइस्चर कंटेंट ज़्यादा है, या फिर तराई रीजन्स हो गए, वहाँ पे ये बहुत एक्टिव होते हैं और कन्वर्ट करते हैं। मैंने फिर बताया गोबर गैस प्लांट में भी मिलते हैं, जैसे मिथेनोकॉकस मतलब ये मीथेन प्रोड्यूसिंग है, और कॉकस का मतलब क्या होगा बेटा कि ये स्फेरिकल शेप में है, ठीक है। और काउडंग में, सॉरी द रुमेन के कैटल में यहाँ पे ये डाइजेस्ट क्या करते हैं, सेलुलोज को, ठीक है, और उसको कन्वर्ट करते हैं मीथेन में। ये मैं इसलिए बता रहा हूँ इस चैप्टर के लिए इतनी रिक्वायरमेंट तो नहीं थी बेटा, लेकिन और इसका एग्जाम्पल था रूमेनोकॉकस। रूमेन मतलब जो उनका जो सेवरल चैम्बर स्टमक होता है, और कॉकस का मतलब वो स्फेरिकल शेप में है। मैं ये बोला था यहाँ पे जरूरत नहीं थी, लेकिन तुम ट्वेल्थ में जाओगे तो ये चीज़ें तुम्हें बहुत आसान लगेंगी, और कभी-कभी तुम जब क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे ना तो ये क्वेश्चन आ सकते हैं एग्जाम में, ठीक है। अब मैंने बोला कि सीईटी में ये चैप्टर नहीं है, लेकिन इससे रिलेटेड क्वेश्चन जो ट्वेल्थ वाले चैप्टर से उसमें है तो वो कवर कर लेते हैं, तो ये ध्यान देना है तुम्हें। दूसरा हेलोफाइल्स मतलब सॉल्ट लविंग है ये, ठीक है, और एक्सट्रीम सॉल्टी एरियाज में मिलते हैं, जैसे ग्रेट सॉल्ट लेक हो गया, लूनॉर लेक हो गया, डेड सी हो गया, वहां पे भी मिलते हैं, ठीक है। और यूजुअली इनके ऊपर जो होता है ना एक पर्पल कलर की मेम्ब्रेन होती है, उसमें एक पिगमेंट होता है, उस पिगमेंट का नाम होता है बैक्टीरियोरोडोप्सिन। रोडोप्सिन एक पिगमेंट हमारे आईज में भी होता है, ठीक है। रेटिनॉल और ऑप्सिन मिलाकर रोडोप्सिन बनता है, तो बैक्टीरियोरोडोप्सिन एक अलग प्रोटीन होता है जिसकी वजह से इनका जो मेम्ब्रेन का कलर होता है वो पर्पल दिखता है, ठीक है, उसकी जरूरत नहीं है, ठीक है। और ये मेम्ब्रेन इसलिए होती है कि it absorbs the light, bright light, और वहां से एटीपी बनाती है, ठीक है। तो ये अपना फूड, लेकिन they can not make their own food like eubacteria, instead वो डायरेक्टली एटीपी बनाते हैं। तो ये आर्की बैक्टीरिया का जो मेटाबॉलिक सिस्टम है ना बेटा, बहुत ज़्यादा डाइवर्स और बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, इसमें वेराइटीज बहुत ज़्यादा हैं। देन तीसरी कैटेगरी है थर्मो एसिडोफाइल्स। मैं इसलिए थोड़ा ज़्यादा बता रहा हूँ तुमको कि तुम्हें याद रहे, अगर तुम भूल भी जाओगे तो बेसिक पॉइंट से तुम्हें याद रहेंगे, तो तुम्हें बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाएगी, ठीक। थर्मोफाइल, थर्मो एक वर्ड हो गया मतलब हाई टेम्परेचर, एसिड एक और वर्ड हो गया जो हाई एसिडिटी, तो मतलब ये हीट को भी पसंद करते हैं और एसिड इन्वायरमेंट को भी पसंद करते हैं, ठीक है। और उसका फायदा क्या होता है कि दोनों में ये सर्वाइव कर सकते हैं। टेम्परेचर देखो बेटा बहुत ज़्यादा है, around 80 to 100 degree centigrade, we can not think of any other organism to survive here, ठीक है। और वेरी लो पीएच पे भी वो सर्वाइव कर सकते हैं। बेसिकली ये करते क्या है कि इनके पास एक कैपेसिटी होती है सल्फर को ऑक्सीडाइज करने की S two S O four में एट हाई टेम्परेचर और हाई एसिडिटी, ये उनकी एबिलिटी होती है। और ये बहुत हाई कंसंट्रेशन एसिड का और टेम्परेचर दोनों को सर्वाइव कर सकते हैं। कुछ और बैक्टीरिया होते हैं जो सल्फर को रिड्यूस कर देते हैं एस टू एस में, और उनके लिए लेकिन एनारोबिक कंडीशन लगती है। एरोबिक एनारोबिक का मतलब ये होता है, एरोबिक ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनको ऑक्सीजन की जरूरत होगी, एनारोबिक ऐसे ऑर्गेनिज्म जो ऑक्सीजन की जरूरत नहीं होगी। उसको ऑक्सीजनिक और एनऑक्सीजनिक कंडीशन भी बोल सकते हो। ऑक्सीजनिक एरोब के लिए तुम यूज कर सकते हो और एनऑक्सीजनिक तुम यूज कर सकते हो एनारोब्स के लिए, है ना। तो ये एनारोबिक कंडीशन है, एनऑक्सीजनिक कंडीशन है। क्लियर है? कुछ एग्जाम्पल्स हैं जहां ये मिलते हैं, जैसे सल्फर स्ट्रिंग स्प्रिंग्स इंडिया में भी बहुत सारे हैं, ठीक है, मणिकर्णिका के पास में भी एक जगह है, और येलोस्टोन नेशनल पार्क यहाँ पे भी मिलते हैं ये यूएस में, ठीक है। तो एक ये बेसिक आइडिया है, एनसीईआरटी ने भी ज़्यादा नहीं लिखा है, तुम्हारे स्टेट बोर्ड ने भी ज़्यादा नहीं लिखा है, और मैंने तुमको थोड़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन बताई। उसका फ़ायदा ये होगा कि तुम्हें याद रहेंगी उतनी चीज़ें तो डेफिनेटली याद रहेंगी जो तुम्हारे काम की है, ठीक है। और मैंने एग्जाम्पल भी इसका पहले दे रखा है। अब आते हैं you bacteria पे। यू का मतलब होता है ट्रू। सो ये कैसे बैक्टीरिया है? सच्चे वाले बैक्टीरिया हैं, ठीक है, क्योंकि इसमें सारे बैक्टीरियल फीचर्स मिलेंगे जो आर्की में नहीं थे। <coughs> आर्की को साथ में रखने पे मैंने बोला बहुत कंटेंशन था, सिक्स किंगडम सिस्टम तक की बात आ गई थी, थ्री डोमेन सिस्टम की भी बात चली, लेकिन अल्टीमेटली वो five kingdom system most acceptable है, ठीक है। और ये ट्रू बैक्टीरिया है। ट्रू बैक्टीरिया का मतलब उनके पास एक रिजिड सेल वॉल होगी। ये बनी किसकी होती है? पेप्टाइडोग्लाइकॉन की। जो भी ट्रू बैक्टीरिया होंगे ना बेटा, सबके पास ये होगी। ये प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट से मिलके बना होता है, इसमें कुछ डी अमाइनो एसिड्स भी होते हैं, और ये बेसिकली नैम एनएस्टिल म्यूरेमिक एसिड और नैग एनएस्टिल ग्लूकोसामाइन की क्रॉस लिंकिंग होती है, और प्रोटीन्स होते हैं, ठीक है। प्रोटीन का परसेंटेज वेरी होता है, और इसकी दो कैटेगरी हो सकती है, ग्राम पॉजिटिव और ग्राम निगेटिव। ग्राम पॉजिटिव का मतलब जिसमें पेप्टाइडोग्लाइकन ज़्यादा और लिपिड कंटेंट कम, वो ग्राम पॉजिटिव। जिसमें पेप्टाइडोग्लाइकन कंटेंट कम और लिपिड कंटेंट ज़्यादा, वो तुम्हारा बन गया ग्राम निगेटिव। लेकिन ये वर्ड कैसे आया? एक स्टेनिंग मेथड था, क्रिश्चियन ग्राम ने यूज़ किया था।
एक साइंटिस्ट थे, उनका नाम था क्रिश्चियन ग्राम, ठीक है। उन्होंने एक स्टेनिंग मेथड यूज किया था, उसमें उन्होंने दो स्टेप्स थे, एक क्रिस्टल वायलेट का यूज़ किया था, इससे वो स्टेन करते थे और वॉशिंग करते थे अल्कोहल से, और बाद में थोड़ा सेफ्रानिन का भी ट्रीटमेंट दे देते थे, ठीक। तो उसमें दो तरह के बैक्टीरिया मिलते थे, एक जो स्टेन लेते थे वो होते थे सेफ्रानिन के ट्रीटमेंट के बाद पिंक, और जो सेफ्रानिन का ट्रीटमेंट नहीं लेते थे, जो स्टेन को क्रिस्टल वायलेट को जो रिटेन करते थे, उनका कलर होता था पर्पल या फिर वायलेट, ठीक। इसको हम बोलते थे gram negative, sorry gram positive, और इसको हम बोलते थे ग्राम निगेटिव। जैसा मैंने तुमको बताया कि ग्राम पॉजिटिव का मतलब पेप्टो पेप्टाइडोग्लाइकन ज़्यादा, ज़्यादा अपर एरो ज़्यादा और लिपिड कंटेंट कम। यूजुअली ये गुड बैक्टीरिया होते हैं। और जो पिंक हुए इसमें पेप्टाइडोग्लाइकन कम होगा, नीचे एरो लगाता हूँ, और लिपिड ज़्यादा होगा, मैं ऊपर वाला एरो लगाता हूँ, ठीक है। तो ये ग्राम पॉजिटिव और ग्राम निगेटिव दो कैटेगरी में ये यूजुअली बुरे बैक्टीरिया होते हैं जो पैथोजेनिक होते हैं। इसका मतलब ये नहीं कि सारे ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया खराब, सारे ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया अच्छे, ये बात नहीं है। कुछ ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया भी पैथोजेनिक हो सकते हैं, कुछ ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया भी अच्छे बैक्टीरिया हो सकते हैं, बट मैंने लार्जली बात की, ठीक है। आते हैं फिर से। अब इसमें जो पहली कैटेगरी है वो साइनोबैक्टीरिया की। साइन वर्ड का मतलब होता है blue green, cyan word means blue green, blue plus green जो अपीयरेंस होगा, ठीक है। इससे जो बना ऑर्गेनिज्म जिनका कलर ऐसा होगा उसको बोलते हैं साइनोबैक्टीरिया। इसका पुराना नाम है ब्लू ग्रीन एल्गी। अब हम बोलते नहीं है, क्यों? क्योंकि एल्गी जो है ना बेटा वो तुम्हारा यूकैरियोट है, लेकिन ये सारे कैसे हैं? ये प्रोकैरियोट है, इसलिए इनको साइनोबैक्टीरिया बोलते हैं। ये प्रोकैरियोट है, पहले इनको नॉर्मल एल्गी के साथ रखा गया था। क्यों? क्योंकि इसमें ट्रू यू जो ट्रू बैक्टीरिया है उसके सारे फीचर्स तुमको साइनोबैक्टीरिया के अंदर मिल जाएंगे। तो ये साइनोबैक्टीरिया, ठीक है। और इसमें प्लांट की तरह दोनों क्लोरोफिल होते हैं, जैसे क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल बी।
क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल बी, ये दोनों मिलते हैं इसमें। ये पिगमेंट होते हैं जो नॉर्मल प्लांट में मिलते हैं। दूसरा ये कि ये फोटोसिंथेटिक होते हैं। कौन से वाले? ये ऑटोट्रॉप्स हैं, अपना फूड खूब बनाते हैं। कुछ इसमें नाइट्रोजन फिक्सिंग भी है, ठीक है। तो cyanobacteria is kept with the monera, it is a kind of eubacteria, hence the word cyanobacteria is more pertinent than the word blue green algae. इसलिए ब्लू ग्रीन एल्गी वर्ड हम ज़्यादा यूज नहीं करते हैं, मैं तुम्हारे अंडरस्टैंडिंग के लिए यूज कर रहा हूँ, ठीक। होते कैसे हैं ये? यूनिसेलुलर भी हो सकते हैं, कॉलोनियल और फिलामेंटस हो सकते हैं, जब मल्टीसेलुलरिटी दिखाएंगे ये। यूजुअली ये एक्वेटिक होते हैं, फ्रेश वाटर या फिर मराइन में मिलते हैं। Rarely you see this they present on the terrestrial part, ठीक है। तो ये नॉर्मली जो सरफेस होते हैं, जो ब्लू ग्रीन दिखते हैं, स्लिपरी सरफेस बना देते हैं, दीवारों पे दिख-, दिखते हैं तुमको, या फिर एक वाटर बॉडी है जहाँ पे वाटर स्पॉइल हुआ है, स्मेल आ रही है, वहाँ पे भी ब्लू ग्रीन होती है, उसको अल्गल ब्लूम बोलते हैं। तो वो सारी चीज़ें जो होती हैं वो एक्चुअली एल्गी, जो ब्लू ग्रीन एल्गी है उसका एक्युमुलेशन है। अब इनका स्ट्रक्चर देखोगे बेटा तो इनके अराउंड इनके पास पेप्टाइडोग्लाइकॉन होगा और उसके ऊपर एक शीथ होगी, और सम ऑफ देम जैसे मैंने बोला कि वो नाइट्रोजन को फिक्स करते हैं और पोल्यूटेड वाटर बॉडी में मिलते हैं, जिसको मैंने अभी बताया अल्गल ब्लूम बनाते हैं, जो पानी को स्पॉइल करते हैं, ठीक है, सड़ा देते हैं पानी को। और जो भी, आ, साइनोबैक्टीरिया जो नाइट्रोजन फिक्स करेगा ना बेटा, उसके पास एक स्पेसिफिक स्ट्रक्चर होगा, उसको बोलेंगे हेट्रोसिस्ट। मैं तुमको डायग्राम में दिखाऊंगा, ठीक। और इनका जेनेटिक मटेरियल जो होगा वो प्रोकैरियोट जैसा होगा, मतलब इनके पास भी मेम्ब्रेन बाउंड न्यूक्लियस नहीं होगा, नेकेड डीएनए होगा, और डीएनए कैसा होगा इनका, सर्कुलर होगा। इसका मतलब वो टिपिकल प्रोकैरियोटिक, अ, डीएनए है, क्लियर है। और पिगमेंट जो होते हैं क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल बी के अलावा कैरोटीन्स और जैंथोफिल जो हायर प्लांट्स में मिलते हैं, वैसा स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। और इसके अलावा अगर तुम थोड़ा और देखोगे तो क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल बी के अलावा एक स्ट्रक्चर होता है, उसको बोलते हैं फाइकोसाइनिन और फाइकोएरिथ्रिन।
और एक तीसरा पिगमेंट भी मिलता है, उसको बोलते हैं अलोफाइकोसाइनिन। मजे की बात है कि ये सबसे पहले जब एल्गी में रखा गया तो it was the least advance algae, जो सबसे कम डेवलप था, इसमें मिलता है। और जो सबसे एडवांस एल्गी का ग्रुप है उसको रेड एल्गी बोलते हैं, उसमें भी ये तीनों पिगमेंट मिलते हैं। उसके अलावा एक्सेसरी ये दो जो पिगमेंट्स होते हैं ना बेटा, जिसकी वजह से इनका colour blue green algae, blue green होता है, थोड़ा क्लोरोफिल का भी असर होता है। और इसके अलावा इनके पास कैरोटीन्स होते हैं और जेंथोफिल्स भी होते हैं। मैं स्लैश लिख रहा हूँ, इसका मतलब एक नहीं दोनों है जेंथोफिल। ये इनके पिगमेंट्स होते हैं जो तुम्हें ध्यान में रखना है। सेल वॉल किसकी होगी? पेप्टाइडोग्लाइकॉन की होगी। न्यूक्लियस कैसा होगा? न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होगी, नेकेड डीएनए होगा, सर्कुलर डीएनए होगा, किसी कॉर्नर में साइटोप्लाज्म में पड़ा होगा। अब ये स्ट्रक्चर है, देखो इसके ऊपर देखो ये शीथ है, ये जिलेटिनस है, फिर म्यूसिलेजिनस शीथ है जो तुम्हें दिख रही है ये वाली ब्लूइश। और ये वाला जो स्ट्रक्चर है ना बेटा, इसको हम बोलते हैं हेट्रोसिस्ट। इसके अंदर नाइट्रोजन फिक्सेशन चल रहा है। अब ये अलग क्यों है? क्योंकि ऑक्सीजन की जो एंट्री है ना बेटा, इसमें अलाउड नहीं है। Oxygen, oxygen is not allowed to go get inside, क्योंकि जो नाइट्रोजन फिक्सिंग एंजाइम उसका नाम है नाइट्रोजिनेज, तो वो नाइट्रोजिनेज ऑक्सीजन की प्रेजेंस में ना भैया बेटा इनएक्टिवेट हो जाएगा। तो इसके लिए तुम्हें क्या चाहिए होगा? ऐसी कवरिंग, थिक कवरिंग जो ऑक्सीजन को अंदर जाने के लिए अलाउ ना करे। So there be no entry, इसकी एंट्री नहीं होगी, एंट्री इज प्रिवेंटेड। ठीक है, वो स्ट्रक्चर यहाँ पे भी देख रहे हो कि ऑक्सीजन अलाउड नहीं है, कभी-कभी वहां से ब्रेक हो जाते हैं, तो फ्रेगमेंटेशन में भी इसका रोल होता है जिससे नए बन जाते हैं, तो रिप्रोडक्शन में भी थोड़ा इसका रोल होता है। क्लियर है? और ये एग्जाम्पल किसका था? नॉस्टॉक का था, और ये फिलामेंटस है। इतनी बात तुम्हें समझ में आ गई होगी। चलो आगे बढ़ते हैं बेटा। अब कुछ बैक्टीरिया ऐसे भी होते हैं जो फोटोसिंथेटिक हैं, जैसे क्लोरोबियम। नाम से तुम्हें समझ में आ रहा है कि ये क्लोरोबियम कैसा होना चाहिए बेटा, ये ग्रीन कलर का होना चाहिए, इसलिए इसको ग्रीन सल्फर बैक्टीरिया बोलते हैं। क्रोमैसियम थोड़ा रेडिश अपीयरेंस होता है ये। और कुछ कीमोसिंथेटिक लाइक सल्फर बैक्टीरिया, मैंने बोला दो तरह के हो सकते हैं। ऑटोट्रॉप्स मैंने दिखाया भी तुमको, फोटो ऑटोट्रॉप्स जहाँ पे वो लाइट से एनर्जी लेके अपना फूड बनाएंगे, दूसरा कीमो ऑटोट्रॉप जो केमिकल को यूटिलाइज करके अपना फूड बनाएंगे। ठीक है, और कुछ कीमो कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉपिक बैक्टीरिया होते हैं वो ऑक्सीडाइज भी करते हैं बहुत सारे इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस को, जैसे नाइट्रेट्स, नाइट्राइट और अमोनिया, इनको यूटिलाइज करते हैं और इसको रिलीज करके अपनी एटीपी प्रोडक्शन कर लेते हैं उससे, ठीक है। और इनका इंपॉर्टेंट रोल क्या होता है, न्यूट्रिएंट की रिसाइकलिंग, जो डेड ऑर्गेनिक मैटर पड़े हुए हैं या फिर जो इनऑर्गेनिक, अ, चीज़ें हैं उनको वो इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं रिसाइकलिंग में, ताकि वो अलग-अलग ऑर्गेनिज्म में पहुंच सके। किसकी, नाइट्रोजन की, फास्फोरस की, आयरन की और सल्फर की। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, तुम्हें ध्यान में रखना। मैंने बताया था तुमको डिकम्पोजर्स के बारे में। अब कुछ हेट्रोट्रॉपिक बैक्टीरिया है जो अपना फूड खुद से नहीं बना सकते, एग्जैक्टली वो किस पे डिपेंडेंट रहेंगे, और ये सबसे ज़्यादा हैं, most abundant in nature heterotrophic bacteria. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है बेटा, ये तुम्हें ध्यान में रखना है कि सबसे ज़्यादा जो बैक्टीरिया मिलते हैं वो हेट्रोट्रॉप्स हैं, है ना। और इनका मेन काम क्या है, ये डिकम्पोजर हैं, डेड ऑर्गेनिक मैटर को डिकम्पोज करते हैं और ह्यूमन में और प्लांट में इन्फेक्शन करते हैं, पैथोजेनिक है। और दूध से दही बनाने में लैक्टोबैसिलस का नाम मैंने पहले ही लिया था, और इनका यूज होता है एंटीबायोटिक, एंटीबायोटिक्स के प्रोडक्शन में, ठीक है। और ये नाइट्रोजन फिक्सिंग में भी काम कर सकते हैं, जैसे लेग्यूम के रूट में यहाँ पे जो बैक्टीरिया मिलता है उसका नाम है राइजोबियम, जो सिम्बायोटिक होता है लेग्यूमिनस प्लांट के रूट के साथ में, ठीक है। और बहुत सारे ह्यूमन बीइंग में डिजीज और क्रॉप में डिजीज पैदा करते हैं ये, ठीक है। तो इसका example lactobacillus, curdling of milk का, और नाइट्रोजन फिक्सेशन में अजिटोबैक्टर जो फ्री लिविंग है, स्ट्रेप्टोमाइसिस हम एंटीबायोटिक्स बनाते हैं, और इनका काम कंपोस्टिंग है और डिग्रेडिंग आयल्स है। और बहुत सारी बीमारियां जैसे ह्यूमन में कोलेरा, टाइफाइड, टिटेनस, ये तीन बीमारियां जो कॉज कर सकते हैं। मैंने एनसीईआरटी की भी बात कर रहा हूँ। साइट्रस कैंकर ये प्लांट की है, लेमन ट्री पे मिलता है, साइट्रस प्लांट पे मिलता है ये, ठीक है, बैक्टीरियल डिजीज है, ठीक है। तो ये कुछ बैक्टीरियल डिजीज हैं। साइट्रस कैंकर में यूजुअली क्या होता है कि, आ, वाटरी एरिया बन जाते हैं लेमन के ऊपर, उनके लीव्स में, ठीक है, तो वो प्रोडक्टिविटी कम कर देते हैं। Xanthomonas citri is the one of you know bacteria.
अब कौन कौन से बैक्टीरिया होते हैं इसकी डिस्कशन मैंने कर दिया, ये राइटअप तुम्हारे लिए है, ठीक है। इसमें कुछ एग्जाम्पल्स मैंने दिए हुए हैं, इनके पास क्लोरोफिल होगा, मैंने बताया क्या क्या होता है, ठीक है। जैसे स्पाइरुलिना, इसका यूज आजकल बहुत ज़्यादा हो रहा है, इसके कैप्सूल्स मिलते हैं प्रोटीन प्रोडक्शन में। इसके बायोमास का 60 से 70% जो होता है वो प्रोटीन होता है, ठीक है। तो ये एक तरह का साइनोबैक्टीरिया है, स्पिरुलिन के नाम से कैप्सूल भी आता है मार्केट में बेटा। बहुत ज़्यादा प्रोटीन होता है और अच्छी क्वालिटी का प्रोटीन होता है, और इसको कहीं भी ग्रो करा सकते हो, वेस्टेज में, वेस्ट वाटर के ऊपर बहुत अच्छे से ग्रो करता है, ठीक। ऐसे कॉलोनियल कौन सा है एग्जाम्पल कॉलोनियल का, कॉलोनी फॉर्म में होता है वो एनाबिना, और फिलामेंटस कौन सा है, नॉस्टॉक और ऑसिलेटोरिया। ये एग्जाम्पल्स तुम्हें ध्यान में रखने हैं, ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। कुछ फ्रेश वाटर वाले होते हैं और कुछ मराइन वाटर, रेयरली टेरेस्ट्रियल होते हैं। और ये नीचे के दो एग्जाम्पल्स हैं, नॉस्टॉक और एनाबिना, जो नाइट्रोजन फिक्सर हैं। इसको हम बोलते हैं by B N F, biological nitrogen fixation में इनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है बेटा, ठीक है। कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉप की बात कर लें तो ये नॉन फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रॉप्स हैं। क्यों? क्योंकि ये केमिकल से एनर्जी डेराइव करते हैं, वहाँ से एटीपी बनाते हैं और लाइट एनर्जी का यूज़ नहीं करते, नहीं तो फोटो ऑटोट्रॉप्स हो जाते हैं, ठीक है। तो ये फोटोसिंथेसिस नहीं करते हैं। क्यों नहीं करते हैं? क्योंकि उनको लाइट की ज़रूरत नहीं है। वो एटीपी कहाँ से लेते हैं? केमिकल को यूटिलाइज करके, है ना। तो ऑक्सीडेशन करते हैं बहुत सारे केमिकल का, मैंने पहले भी बताया, ठीक है। और यहाँ पे photolysis of the water use ही नहीं होगा क्योंकि फोटोसिंथेसिस नहीं हो रहा है, ठीक है। और इनको दूसरे दो सोर्सेज से भी हाइड्रोजन मिल जाता है, जैसे एच टू एस से भी मिल जाता है, तो उसमें भी ये फोटोसिंथेसिस कर लेते हैं। कुछ ऑर्गेनिक कंपाउंड को ब्रेक डाउन करके वहाँ से एनर्जी ले लेते हैं, जैसे amino acid, fatty acid, even the carbohydrate. Example है सल्फर प्रोड्यूसिंग बैक्टीरिया। मेरे ख्याल से ये कॉन्सेप्ट तुम्हारा बहुत क्लियर हो गया होगा क्योंकि थोड़ा हमने डिटेल में बात की है। अब आते हैं हेटेरोट्रॉपिक बैक्टीरिया। मैंने फिर पहले ही बताया हुआ, पहली चीज़ तो तुम्हें याद रखनी है, ये तुम्हारे नोट्स के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट अबंडेंट इन नेचर, क्योंकि मुझे दो चीज़ें क्लब करनी पड़ रही हैं, एनसीईआरटी के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स और तुम्हारे बुक के जो इंपॉर्टेंट लाइंस है, क्योंकि ये आगे तुम्हें यूज़ होगी। दो ये चैप्टर नहीं है सीईटी में, लेकिन आगे वाले चैप्टर्स में जो ट्वेल्थ में कुछ चैप्टर्स हैं उसमें इनका यूज़ है, तो ये क्वेश्चन बन सकते हैं वहाँ पे, ठीक है। तो मैंने ऑलरेडी बताया कि एंटीबायोटिक्स बनाने में स्ट्रेप्टोमाइसिस का, नाइट्रोजन फिक्सिंग में जैसे लेगुमिनस प्लांट में राइजोबियम का मैंने एग्जांपल दिया, और कुछ पैथोजन है, अलग-अलग बीमारियाँ करते हैं ह्यूमन और प्लांट में दोनों में, ठीक है।
इवन दूसरे एनिमल्स में। अब एक और और एग्जाम्पल है माइकोप्लाज्मा। अब माइकोप्लाज्मा क्या होता है, ये प्लियोट्रॉपी शो करता है। मन, मतलब क्या हुआ कि इसके पास it is a bacteria minus cell wall, so it is a bacteria without cell wall, it lack a cell wall. इसकी वजह से इसका जो बॉडी शेप होता है बेटा वो कांस्टेंट नहीं होता, वो वेरी करता रहता है, इसको प्लियोट्रॉपी भी बोलते हैं। तो उसकी वजह से उनका शेप चेंज होता रहता है और जितने भी एंटीबायोटिक्स वॉल अटैकिंग है वो इसके ऊपर काम नहीं करेंगे। अगर माइकोप्लाज्मल इन्फेक्शन है तो नॉर्मल एंटीबायोटिक जो वॉल अटैकिंग है जैसे एम्पिसिलिन हो गया, पेनिसिलिन हो गया, इस पे काम नहीं करेगी, तो उसके लिए टेट्रासाइक्लिन या फिर स्ट्रेप्टोमाइसिन देना पड़ेगा, ठीक है। तो और ये बहुत सारी बीमारियां कॉज करती हैं और ये these are the smallest living cells known and can survive without oxygen. जैसे एक एग्जांपल है इसका PPLO, जो सबसे छोटा स्मॉलेस्ट लिविंग ऑर्गेनिज्म है, स्मॉलेस्ट लिविंग ऑर्गेनिज्म। PPLO का मतलब क्या होता है बेटा? प्लूरो न्यूमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म। इसके डिस्कवरी में बहुत सारी प्रॉब्लम आई क्योंकि इनके शेप इतने चेंज होते थे। तो यूजुअली इनको ग्रो कराते हैं कहाँ पे? ब्लड अगार की प्लेट यूज़ करते हैं जहाँ पे हम इनको ग्रो कराते हैं। ये ब्लड अगार की प्लेट होगी, मतलब अगार होगा उसमें ब्लड होगा, तो उसमें हम माइकोप्लाज्मा को ईजिली ग्रो करा सकते हैं, ठीक। और इसके लिए जो इफेक्टिव एंटीबायोटिक्स होगा वो टेट्रासाइक्लिन होगा, ठीक है। जो वॉल अटैकिंग एंटीबायोटिक्स होंगे जो सेल वॉल को अटैक करते हैं, क्योंकि इसके पास सेल वॉल है नहीं तो ये काम उनके ऊपर नहीं करेंगे, ठीक है, क्लियर है। अब कुछ और स्ट्रक्चर की बात कर लेते हैं। एक स्ट्रक्चर है जो मुझे बात करना है, प्लाज्मिड। मैंने बोला कि एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए है, और एक चीज़ और बताई थी कि इनका जो डीएनए होता है वो सर्कुलर होता है और उनमें नॉन हिस्टोन प्रोटीन्स होते हैं। हिस्टोन यूकैरियोटिक सिस्टम में मिलता है और आर्की में मिलता है, लेकिन ये नॉन हिस्टोन प्रोटीन्स होता है। और प्लाज्मिड जो होता है वो एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए होता है। अगर बैक्टीरिया है ये, तो मान लो ये बैक्टीरियल सेल है, मान लो ये उसका जीनोमिक डीएनए है और ये स्ट्रक्चर्स हैं, ये प्लाज्मिड्स हैं, ठीक है। तो मैं बाकी कुछ और नहीं बना रहा हूँ। तो ये जो स्ट्रक्चर होंगे ना बेटा, ये मान लो उसका सेल वॉल हो गया, ये जीनोमिक डीएनए या फिर क्रोमोसोम हो गया, जीनोमिक डीएनए, या फिर तुम उसको न्यूक्लियस बोल सकते हो।
न्यूक्लियस की जगह पे न्यूक्लियोइड बोल सकते हैं हम, या फिर इंसीपिएंट न्यूक्लियस है, क्योंकि इसके ऊपर कोई मेम्ब्रेन नहीं है। ये सारे प्लाज्मिड्स हैं जो बहुत अलग-अलग कैरेक्टर देते हैं। एक इंटरेस्टिंग चीज़ बताता हूँ, एक इंडियन साइंटिस्ट थे, काम तो उन्होंने अमेरिका और कनाडा में किया था, बेसिकली अमेरिका में किया था, Anand Mohan Chakravarty, his name was A M Chakravarty. इन्होंने एक ऐसा बैक्टीरिया बनाया, उसको उन्होंने बोला सुपर बग। और बेटा उन्होंने एक वो नाम था उनके बैक्टीरिया का, उसका नाम था स्यूडोमोनास प्यूटिडा। उसमें उन्होंने अलग-अलग तरह के different types of the plasmid को डाला, और ये जो सुपर बग था ना बेटा, ये किसी भी, it can degrade any type of oil component. जो आयल के डिफरेंट कंपोनेंट्स है ना बेटा, उनको डिग्रेड कर सकता था, क्योंकि प्लाज्मिड के अंदर वो एबिलिटी होती है, ऐसे उनके ऊपर जीन्स होते हैं जो बैक्टीरिया को अलग-अलग कैरेक्टर्स देते हैं। ठीक है, हमारे स्कोप थोड़ा लिमिटेड है, तो प्लाज्मिड यहाँ पे मैं तीन तरह का ही बता रहा हूँ, इससे ज़्यादा भी टाइप हो सकते हैं। ठीक है, एफ फैक्टर जो फर्टिलिटी फैक्टर होता है, ये जिसके पास होगा उसको हम एफ प्लस बोलेंगे, मतलब ये अगर होगा तो कॉन्जुगेशन होगा, नहीं होगा तो कॉन्जुगेशन नहीं होगा। ठीक, तो कॉन्जुगेशन हमेशा एफ प्लस और एफ, एफ प्लस जिनके पास एफ है और जिनके पास नहीं है, इन दोनों के बीच में होगा। जी डीएनए ट्रांसफर होगा। डीएनए ट्रांसफर में जीनोमिक डीएनए नहीं जाता यूजुअली, जाता क्या है, प्लाज्मिड। ठीक है, अब आर फैक्टर, रेजिस्टेंट फैक्टर, बहुत सारे बैक्टीरिया जो होते हैं वो एंटीबायोटिक्स से या फिर दूसरे ड्रग से रेजिस्टेंट होते हैं, वो रेजिस्टेंस उनको कौन प्रोवाइड करता है, ये प्लाज्मिड करते हैं। तीसरा होता है कोलिसिनोजेनिक फैक्टर। ये फैक्टर क्या करता है कि एक केमिकल बनाता है, उसका नाम है कोलिसिन, जो ई कोलाई लाइक बैक्टीरिया को किल कर सकता है। तो ये एबिलिटी जो होती है ना बेटा, वो प्लाज्मिड के जो, जो भी, अ, एक्स्ट्रा फीचर्स बैक्टीरिया के अंदर मिलते हैं वो प्लाज्मिड देते हैं। और सारे बैक्टीरिया में प्लाज्मिड होंगे ये भी जरूरी नहीं होगा। अब मान लो एक बैक्टीरिया के पास प्लाज्मिड और हमेशा रहेगा, ऐसा भी नहीं है। जब प्लाज्मिड की जरूरत नहीं होती है बैक्टीरिया तो उसको रिमूव कर देते हैं बैक्टीरिया अपने आप से। ठीक है।
अब ये बैक्टीरिया का जो स्ट्रक्चर देख लो, उसका साइटोप्लाज्म देख लो, फ्लैजलम, और देखो बैक्टीरिया में फ्लैजलम ये वाला जो स्ट्रक्चर्स होता है वो उनको मोटेलिटी देता है, ये वाला जो स्ट्रक्चर होता है उसका यूज होता है कॉन्जुगेशन में, सेक्स पाइलस भी बोलते हैं, और अटैचमेंट में। और एक अलग तरह का होता है जिसको फिम्ब्री बोलते हैं हम, जो बेसिकली टिश्यू में या फिर दूसरी जगह पे अटैचमेंट में इनका रोल होता है। तुम सेल चैप्टर में पढ़ोगे इसलिए मैं ज़्यादा नहीं, जो राइबोसोम इसमें कौन सा होगा, सेवेंटी एस होगा, ठीक। प्लाज्मा मेम्ब्रेन होगी और कोई भी membrane bound, no cell membrane bound structure present, no cell membrane bound structure, ठीक, इंक्लूडिंग न्यूक्लियस, वो नहीं होगा इनके पास। तो ये बात तुम्हें अच्छे से समझ में आ गई होगी। और फाइव किंगडम को जो भी हमने समझना है वो सेल स्ट्रक्चर, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है कि नहीं है, बॉडी ऑर्गेनाइजेशन उनका कैसा है, मोड ऑफ न्यूट्रिशन कैसा है और सेल वॉल कैसा है, इसकी बेसिस पे हम उनको क्लासीफाई करेंगे, ठीक है। ये कॉन्जुगेशन दिख रहा है, तो कॉन्जुगेशन वही करेगा जिसके पास एफ प्लाज्मिड होगा। तो ये एफ प्लाज्मिड तुम्हें दिख रहा है, और ये एक्चुअली देखो कॉन्जुगेशन ट्यूब पाइलस के थ्रू बनाएगा। और ट्रांसफर किसका हो रहा है बेटा, ध्यान से अगर तुम देखोगे तो ट्रांसफर तुम्हारा हो रहा है किसका, स्पेशली प्लाज्मिड का, ओके। और कभी-कभी कुछ केसेस में आ, कुछ पार्ट, अगर ये मान लो ये इससे अटैच्ड है तो उस केस में कुछ पार्ट इसके भी जा सकते हैं, otherwise the conjugation is a only natural way of the gene transfer between the two bacteria. So इसलिए ये it belongs to category of the parasexuality. Bacteria में या मोनेरन्स में सेक्सुअलिटी नहीं होती, इट इज अ पैरासेक्सुअलिटी, ठीक है, क्योंकि कोई जायगोट का फॉर्मेशन नहीं होता है। और यूजुअली जायगोट क्या होता है कि दोनों की तरफ से गैमेट, यहाँ पे देखो वन वे ट्रांसफर है, है तो दो पेरेंट लेकिन एक से दूसरे में जा रहा है, जिसमें जाएगा देखो पहला वाला एफ माइनस था, अब ये भेजने के बाद ये भी एफ प्लस हो गया और ये भी एफ प्लस हो गया, मतलब ये भी कॉन्जुगेशन अब कर सकता है, ठीक है। चलो कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं इसके ऊपर। रिवीजन, आपको फाइव किंगडम सिस्टम फिर से पढ़ना है अच्छे से। फाइव किंगडम सिस्टम के क्राइटेरिया क्या क्या है उसके बारे में बात करनी है। मोनेरेंस का डिटेल मैंने दिया हुआ वो अच्छे से पढ़ना है, ठीक। और पिछला जो चैप्टर था वो पूरे अच्छे से रिवाइज करना है। और होमवर्क में आर्की बैक्टीरिया पे अपना नोट्स बना लेना है।
You bacteria के ऊपर अपना काम अच्छे से एग्जाम्पल्स, और साइनोबैक्टीरिया। मैंने बोला कि ये दोनों एक ही चीज़ है, अलग से इसलिए मैं लिख रहा हूँ कि कभी-कभी क्वेश्चन इसमें आ सकते हैं, otherwise both are the same, ठीक है। और क्राइटेरिया ऑफ फाइव किंगडम ये तुम्हें ध्यान में रखना है, ठीक है। चलो क्वेश्चंस ले लेते हैं। पहला question, in five kingdom classification the unicellular prokaryotic organism किस में रखा गया था? तुम्हारा आंसर होगा मोनेरा। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, Aristotle classified the plant on the basis of their morphological character and categorize them into. Last lecture में मैंने बताया था कि तीन कैटेगरी बनाई थी उन्होंने, tree, shrub and herbs. Herbs जो होते हैं पूरा सॉफ्ट टिश्यू होता है, ग्रीनिश होते हैं। श्रब होते हैं थोड़ी हाइट ज़्यादा होती है, थोड़े ब्राउनिश होते हैं, थोड़ी हार्डनेस होती है, लेकिन थिक स्टेम नहीं होता है, ठीक है। और ट्री मतलब जिनका स्टेम भी थिक होगा, ब्राउनिश पार्ट ज़्यादा होगा और स्ट्रक्चर भी बड़ा होगा। ये तीन कैटेगरी थे जो अरिस्टोटल ने डिसाइड किए थे। Which is the only kingdom occupied by the blue green algae, nitrogen fixing bacteria और मेथनोजेनिक बैक्टीरिया। तुम्हारा सिंपल आंसर होगा मोनेरा। अभी तुम्हें ये बहुत आसान लग रहा है, क्यों? क्योंकि तुमने अभी जस्ट पढ़ा हुआ है, लेकिन कुछ टाइम के बाद ये डिफिकल्ट होगा। Who proposed the two kingdom system of the classification, named the kingdom as a Plantae Animalia? तुमको सबको पता है, करोलस लीनियस, ठीक है। ये फाइव किंगडम वाले थे, ये सिक्स किंगडम वाले थे और ये फोर किंगडम वाले थे, ठीक। और ये हमारे टू किंगडम वाले थे। अंश होते तो तीन किंगडम वाले हो जाते हैं। Bacteria are grouped under the four categories. ये चार कैटेगरी तुम्हें दिख रहा है, ये डायग्राम अभी तुमने देखा था। Based on their shape study the given, identify A. A क्या है तुम्हारा? स्फेरिकल है, तो कैसा होगा? कॉकस होगा, ठीक। तो ए इसमें दिख रहा है कॉकाई है, मिल गया आंसर। बी ये कैसे होंगे? रॉड शेप्ड है, तो ये बैसिलाई होंगे। सी स्पिरिलम है, और डी कॉमा शेप्ड है तो vibrio. So answer is going to be the second one. लेकिन ये तुम्हें ध्यान में रखना है, ठीक से पढ़ा होगा तो ही याद आएगा, ठीक है। So that's all for today, will see you in the next lecture. और ध्यान ये रखना है, नेक्स्ट लेक्चर हमारा तुम, कल होने वाला है। सो टुमारो विल हैव द, उद्या आमचा दूसरा लेक्चर है, ह्याचा third part, and will discuss more about it. So how you like this, and, uh, I hope that it happened to be the informative. So I, uh, giving you a lot of thanks from this, uh, amazing platform of the PW. Me, मैं तुम्हारा बॉटनी टीचर अस्थाना सर, आज के लिए bye bye, see you in the next lecture tomorrow. Thank you.